बोलो Shri-Prannath प्रणाम। प्रथम लागो दो चरण को, धनिये न छोड़ा आयो छी। लाकत लीला एडिया, मेरे जीव के ही जीवना, मेरे जीव के ही जीव। इन पाँव तले पड़ी रहो, धनी नजर खोलो बातून, पल न वाड़ू निरखु नेत्रे, मेरे जीव के ही जीवना, मेरे जीव के ही जी-। प्रीतम मेरे प्राण के आत्म के आधार, सर्व शोभा देने योग्य हो श्री लीला नित्य विहार, श्री लीला नित्य विहार। बोले Shri-Prannath. प्राणाधार आत्म संबंधी धाम धनी के लाडले एवं प्यारे सुंदर साजी, सबसे प्रथम तुम्हारे श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि दंडवत प्रणाम। प्राणाधार सुंदर शाह जी, कल के प्रसंग में हमने जो अंतिम में देखा, वैसे तो नवानगर के कई घटनाक्रमों को देखा, उसमें मिहिराज को जो तेरह वर्ष माया ने था ऊपर लौकिक बोझ कि धनी के प्रति जो एकनिष्ठ प्रेम नहीं था, प्रेम तो था लेकिन पूर्ण पहचान अभी नहीं हुई थी, तो अपनी मन की परीक्षा, और मन की परीक्षा में भी हमने देखा सुंदर साथ जी कि अपने जो गहने धन संपत्ति जो भी थी वो आदि के चरणों में पहुंचाई और अपनी मन की परीक्षा बाजार में भी ली। ऐसे कर करते सुंदर साथ जी मन को बहुत कठिन साधना पर, कठोर साधना में उतारे और उसके बाद एक बार उसका ध्यान परम धाम में पहुंच भी गया, मूलतन परात्मतन में, और धाम को भी देख लिया।
उसके बाद माया का काम सौंपा गया, अहमदाबाद गए, माहेश्वतंत्र पुराण संहिता, संहिता कुमार। और उसके बाद हमने अंतिम में देखा सुंदर साथ जी कि अरब में खेता भाई वाले घटनाक्रम को कि कैसे माया में डूबे थे और अपनी पवित्र कमाई के पैसे नहीं थे, नीति के कमाई के पैसे नहीं थे, तो धन संपत्ति नहीं सुंदर साथ की सेवा में काम आई। सब कहाँ चली गई? राजकोष में, थोड़ी जल में डूब गई और थोड़ी गोदाम में आग लग गई। मिहराज ने तो बहुत प्रयत्न किए, तो हमने कल नीति ऊपर भी बहुत विस्तार से देखा कि सुंदर साथ जी जितनी भी कमाई वो नीति की होनी चाहिए। और ये खेता भाई का कोई प्रसंग नहीं था, हम सब सुंदर साथ का था कि हम एक काम के लिए कितने झूठे बोलते हैं, कितने गलत बोलते हैं। तो इस पर यह प्रसंग से हमने यह भी समझा। और उसके आगे हमने देखा कि वो जब अरब से वापस लौटे तो दो साल जब वालबाई के कहने पर प्रणाम नहीं स्वीकार किया ने कल, और दो साल एक ही गांव में Satguru भी सामने नहीं, Satguru बुलाते नहीं, इंद्रावती जाती है। दोनों के दिल इतना व्यथित, इतना दुखी है। और उसके आगे दो साल कहाँ रहे? ध्रोल में, कलाजी ठाकुर के वहां। और वहां से और अंदर से अंतस्प्रेरणा हुई, क्योंकि Satguru धनी श्री देवचंद्र जी जिसकी जो अंदर की सुरता वो निजधाम लौटने वाली थी, वापस परमधाम बस अंतर्ध्यान लीला का समय आ गया। तो बार बार बुला रहे कि बस मिहिराज को बुलाओ, मिहिराज को बुलाओ। कल मैंने यह भी बात रखी कि अपने यहाँ के बारिश में तो कौन है, यहाँ के बारिश में तो बिहारी जी तो है, लेकिन बार बार मिहिराज को क्यों बुला रहे, बार बार मिहिराज को बुला रहे, क्योंकि उसके अंदर जो इंद्रावती की आत्म बैठी थी, पहले भी पहचान लिया था ने, जब मिलन हुआ तभी पहचान लिया था कि संपूर्ण जागणी का उत्तरदायित्व इंद्रावती तेरी आत्म पर है। तो बार बार बुला रहे और इंद्रावती की आत्म को निर्मल जो आत्म है परम धाम की, वो पहचान भी लिया है ना सुंदर साथ जी उसने। तो बार बार बुला रहे, नहीं तो, तो मैंने बताया कि रक्त के संबंध से तो कौन है, बिहारी जी है। फिर पहले वालबाई गई, दो बार बीच में बिहारी जी भी गए और बार बार बोलते कि बिहारी जी क्यों नहीं आ रहे, मिहिराज क्यों नहीं आ रहे। मेरे को याद आ रही है कि जो सिंधी भाषा में वो भजन गाया करते थे, जान ओन कोड़ धड़ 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 कोड़ मत्था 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 कोड़ मुंह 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 मोड़ कोड़ कर जीवन। सुंदर सा जी ऐसे जो और हितरा मेही जी तोहिजा ताजे गुण गिनन भाल तो ही जे इकड़ी ताजे गुण न सग पुनीत न सगन। सुंदर साथ जी ऐसे जो सिंधी भाषा के जो भजन मिहराज पहले सदगुरु के पास जाते थे तभी सुनाते थे, तो वही बात की भी याद दिलाई। अंतिम ने हमने सिर्फ दोनों का मिलन बताया, फिर हमने बात छोड़ दी थी। तो हम फिर इस आज आज इसलिए दोहरा रहे हैं कि वो प्रसंग जोड़ जाए सुंदर साथ जी। तो अंतिम में बार बार मिहराज को याद करते थे कि उसको बुलाओ, क्योंकि मिहराज पहले सदगुरु के पास जाते थे तो ये भजन के जो माध्यम से ये दोनों जो अभी चौपाइया बोली ने उसके माध्यम से क्या कहना चाहते थे कि हे सदगुरु महाराज, आपके अंदर बैठे हुए मैं जो धामधनी की पहचान की है, वो धामधनी का जो गुणगान गाना है ना मेरे जिह्या से, तो ऐसे जान उन कोड़ धड़ करोड़ों धड़ हो, एक धड़ में करोड़ों सिर हो, एक सिर में करोड़ों मुख हो और एक मुख में करोड़ों जिह्याएं हो, तो भी धामधनी आपके गुण में नहीं गा सकती। ऐसे धामधनी सुंदर साथ जी इंद्रावती के मुखारबिंद से प्रकाश गुजराती में गुणों के प्रकरण के अंदर भी बताया है कि परारध तक गुण गाए ने, तो भी अंतिम में बताया कि धामधनी जो मैंने तुम्हारे गुण गाए ने परारध तक एक पर एक शून्य और एक शून्य और एक शून्य, ऐसे पैंतीस शून्य, एक पर पैंतीस शून्य परारध तक गुण गाए। लेकिन बताया कि धामधनी आपके गुण अभी तो मैंने इस समय के गाए, ब्रज और रास की तो बात मैं करती भी नहीं हूं, क्योंकि धामधनी आपकी तो महिमा ही अनंत है, आपके तो गुण ही अनंत है, कोई गा ही नहीं सकते इस झूठी जुबान से। इस संसार की जुबान, ये संसार की गुण अंग इंद्रिया, ये संसार की जिहिया, इससे हम आपके गुण नहीं गा सकते। तो यहाँ बार बार याद कर रहे। और अंतिम में जब वालबाई गई और वालबाई ने बताया कि हे सतगुरु, हे मिहिराज, आपको सतगुरु महाराज बार बार याद कर रहे हैं, क्यों नहीं आ रहे हो? तभी मिहिराज के अंदर एक अंदर इतनी याद जगी कि मेरे को अभी, और अंदर से दुखी भी हो गए कि अरे मेरे को अभी तक किसी ने सत्य बताया ही नहीं कि आपको बार बार सतगुरु महाराज याद कर रहे, बुला रहे, ऐसा कोई सफाई करके सत्य बात बताई ही नहीं है। तो हमने अंतिम में देखा कि धामधनी ने जो विरह को खटरुति में बहुत इतना पराकाष्ठा का विरह प्रकट किया है इंद्रावती के मुखारबिंद से, कि मैंने कल भी बताया था कि जो आगे वाला एक से आठ नंबर तक का प्रकरण है वो पूरा जो वालबाई के दबाव से प्रणाम नहीं स्वीकार किए, और उसके बाद का जो उद्धव अक्रूर करके, तो ये सब बात हमने कल अंतिम में ले ली। उद्धव को क्या किया और अक्रूर को क्या किया, तो वालबाई सुंदर साथ जी उद्धव है और बिहारी जी अक्रूर है, क्योंकि अक्रूर तो चार दिन का कहकर गए थे कि मैं चार दिन में वापस मथुरा से कृष्ण जी को गोकुल छोड़ दूँगा, लेकिन वो वापस नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन जो अंतिम में उद्धव आए तो उद्धव ने हमारे कृष्ण जो हमारे से एक पल अलग नहीं है, गोपियों ने बहुत सुंदर वर्णन एक रूपक अलंकार के माध्यम से धामधनी ने खटरुति में बहुत सुंदर अच्छा वर्णन करवाया इंद्रावती के धाम दिल से सुंदर सा जी। इसमें यह बताया कि जब उद्धव संदेश लेकर आए ने गोकुल में, तभी बताया कि निराकार परमात्मा का आप ध्यान करो, उसकी योग साधना करो। तभी गोपियों को बहुत कष्ट हुआ था, बहुत दुख हुआ था। उसको ऐसा लगा कि हमारे दिल से एक पल के लिए भी हमारे प्रियतम अलग नहीं है, कृष्ण अलग नहीं, और आज तू साकार और निराकार के परमात्मा की क्या बात करने के लिए आए हो। हमारे से हमारे कृष्ण एक है, जो अलग होते तभी तो हम किसी का ध्यान करते, समझ गए। मान लो हमारे दिल में धनी हमारे दिल से अलग होते तो उसका ध्यान करना हो, तो मान लो आज हमारे धाम धनी हमारे धाम दिल में विराजमान है, लेकिन हमारे अंदर एक माया के फरामोशी के पर्दे हैं ना, जो हम दिख नहीं रहे ना धाम धनी को। इसलिए वाणी पूज वाणी की सेवा पूजा के माध्यम से, वाणी के पठन के माध्यम से या ध्यान चितवनी के माध्यम से हम धनी को देखने का प्रयास करते हैं। यहाँ गोपियों ने बताया कि हमारे पास ये उद्धव एक ही मन है, उद्धव मन एक है, नहीं दस बीस। क्या बोला गोपियों ने उद्धव को? बोला उद्धव मन तो एक ही है, नहीं दस बीस। जो एक ही मन है वो भी मैंने हमने हमारे प्रियतम के चरणों में रख दिया है, और और दस बीस थोड़ी है। तो मैं उस मन से मैं सोचूं उसके बारे में बात, ये बात बताई और आगे बताया कि उद्धव वो मन जो एक था ने, बहुत गहरी बात बताई सुंदर साथ जी, गौलों की शक्ति वाली। क्या बताया कि उद्धव जो एक मन था ने वो भी कृष्ण लेकर गया है, वो भी हमारे पास नहीं है, वो तो कृष्ण लेकर चला गया। हमारे पास हमारा मन रहता तो उस पर हम सोचते ने। तो यह वालबाई को उद्धव कहकर इसलिए सुंदर साथ जी के जो मिहराज को कष्ट हुआ कि मेरे Satguru स्वयं धाम के धनी मेरे को पुकार रहे थे और बार बार ये चार बार आए सुंदर साथ बिहारी जी बालबाई, तो भी मेरे को सत्य घटना सत्य बात बताई नहीं। तो अंतिम में हमने यह देखा और आगे धामधनी बता रहे सुंदर साथ जी कि आय के मुलाकात करी, लगे श्री देवचंद्र जी के कदम, तब पूछा ये कौन है, कहिया श्री मेहराज की आत्मा। जब वहां से राज्य प्रबंधक का जो काम था वो सब सौंप कर मिहिराज जी कहां आ गए?
नवानगर नौतनपुरी आ गए। वहां बोल दिया कलाजी को कि हे कलाजी, हे राजा, मेरे सब ये लौकिक व्यवहार, ये यहाँ का काम, ये कार्यभार मेरे से नहीं हो रहा है। बस मेरे को बार बार यहाँ अंदर से भी एक अंत प्रेरणा मिली इंद्रावती की आत्म के अंदर कि भाई नहीं, बार बार ये सब राजाओं को जी जी करना, बार बार उसके चरणों में झुकना, इससे अच्छा तो धनी के चरणों में मैं चला जाऊं, ये बहुत अच्छा है। बस बार बार ऐसे राजाओं की नौकरी करनी या उसके चरणों में पड़ना मेरे लिए अंदर से बहुत दुखी कर रहा है। तो ये सब कुछ कार्यभार सौंप कर कहाँ चले आए? नवानगर नौतनपुरी आए। और आने के बाद जब Satguru माँ के पास पहुंचे तब कितने साल हो गए थे सुंदर साथ जी? नौ साल की जुदागी थी। कितने साल की? नौ साल की जुदागी थी सुंदर साथ जी। आए थे प्रणाम करने के लिए, लेकिन पर्दा कर लिया था ने, मुंह पर चादर ओढ़ ली थी ने सुंदर साथ जी। देखो, जिसकी पहचान के बाद मुंह पर चादर ओढ़ ली, जब देखी तभी क्या हालत हुई होगी। आप सोचिए इंद्रावती की क्या हालत हुई होगी तब उस टाइम पे। आप एक एक चरण को, एक एक बात को आपके दिल में भरकर प्रैक्टिकल वहां जाइए, प्रैक्टिकल वो प्रसंग के ध्यान में डूबिए, वो बातों का चिंतन कीजिए, स्व अध्ययन कीजिए, अंदर अंदर मंथन कीजिए कि उस टाइम पे क्या हालत हुई हुई होगी इंद्रावती की सुंदर साथ जी। तो वहां जब गए तो Satguru महाराज का स्वास्थ्य ठीक नहीं था, तो ऐसे ही पलंग पर बिस्तर पर लेटे थे। वहां जाके उसके चरणों में प्रणाम किया और प्रणाम करने के बाद बोला, तो उसने बोला Satguru ने कि कौन आए हैं? तो बोला कि मिहिराज की आत्म, क्योंकि अपने भावों में तो मिहिराज की आत्म ही बोलेंगे ने, ऐसा हम क्या समझेंगे इंद्रावती की आत्म। लेकिन अपना नाम का परिचय दिया कि मैं मिहिराज की आत्म आपके चरणों में मैं आई हूं। तो जब झुक के प्रणाम किया सुंदर साथ जी, ऐसे नौ साल की जुदागी क्यों? ऐसे हमारे रंग माहौल की नौ भौम ई क्यों? दसवीं तो आकाश ही आ गई ने, फ्लोर तो नवी है, है ने? हमारे भी ऐसे क्यों? हमारे अंदर भी गुणंग इंद्रिया भी नौ और दसवां तो मन है ने सुंदर साथ जी। तो ऐसे नौ नौ क्यों? ऐसे भक्ति भी नौ, नौ प्रकार की भक्ति से आगे की भक्ति बताई संसार में भी। नौ का सीमित अंक क्यों? इस संसार में नौ का जो सीमित अंक है उससे परे इस ब्रह्मांड में कोई अंक, क्योंकि नौ के ऊपर शून्य लगेगा ने, या एक लगेगा तो एक बार तो एक आ, एक बार तो एक आ गया ने, फिर दोबारा तो शून्य या एक लगेगा। तो नौ तक की गिनती पूरे ब्रह्मांड का गिनती या पूरे ब्रह्मांड का गणित सब कुछ इसमें आ जाता है। वहां सीमित बताया कि मर्यादा एक सीमित एक हद आ गई, एक पराकाष्ठा हो गई बस नौ के बाद। तो इस संसार में हमारी भी सीमित एक गुण इंद्रिया की भी ऐसे जैसे वैष्णवों को बताया ने, धामधनी ने किरंतन प्रकरण में बताया है, किरंतन ग्रंथ के प्रकरणों में कि वैष्णव किसको कहते हैं। सुंदर जी भले ही जाहिरी में तो श्री इंद्रावती जी ने आत्म ने और धामधनी ने बैठकर यह बताया, वो वैष्णव का आधार लिया जो पुष्टि मार्ग गोसाई जी परंपरा, लेकिन यह नहीं है। बातूनी में किसको कह रहे हैं वैष्णव? हम सबको मत संप्रदाय को बांधकर या संप्रदाय को कोई परिधि में बांधकर बात नहीं कर रहे हैं। वैष्णव उसकी संधि छुट्टी अलग करो, वस प्लस नौ, तो जिसको अंदर, जिसके अंदर जो नव इंद्रिया बैठी है, जो नव इंद्रियों को जो वश कर लेता उसको क्या बोलते हैं? वैष्णव। जो नव इंद्रियों को अपने अधीन कर लेता है, अपने बस में कर लेता है, उसको बस वैष्णव, वश करना जो नव इंद्रियों को। इसको नहीं बोला, सब आत्माओं के अंदर जो जीव बैठा है, जीव अपने गुण इंद्रियों के आधार पर और उसके माध्यम से जो सुख उपभोग संसार का कर रहा है, जो इंद्रियां हमारे अधीन नहीं रहेगी, हमारे बस में नहीं रहेगी, तो मन क्या करेगा? ये इंद्रियों को लेकर संसार के सुख उपभोग में पड़ा रहेगा। ऐसे ही नौ भूमिका रंगमहल की देखो, नवी भूमिका बताई, दसवीं तो आकाशी आ गई ने। ऐसे भक्ति भी नौ प्रकार की, श्रवण, कीर्तन, स्मरण, दास्य, साख्य, वंदनम, आत्मनिवेदनम, पादसेवनम। भक्ति भी नौ प्रकार की, दसवीं दसवीं बताई, लेकिन प्रेम लक्षणा। तो संसार की भक्ति कितनी बताई? सीमित नव प्रकार की भक्ति बताई। यहां सुंदर साथ जी नौ साल की जुदागी, तो क्या बताया? किस हद हो गई, बस नौ इस संसार में हद हो गई, नौ से परे बस कोई यहां अंक है नहीं। मान लो अंतिम तक गिन लो, और अब वो परारतिक गिनाने उससे आगे भी बहुत गिन लो, लेकिन वहां तो अंतिम आ गया, नौ से बस अंतिम आ गया। तो यहां भी नौ साल की जुदागी के बाद सुंदर साथ जी जब चरणों में लेटे हुए, सदगुरु के चरणों में जब प्रणाम किया तो बोला कि हाँ मिहिराज, क्या तुम आ गए? कितना करार, कितनी शांति मिली होगी। फिर बोले कि अच्छा हुआ मिहिराज तुम आ गए, बस मैं बार बार तुमको याद कर रहा था, मैं बार बार सुंदर साथ को भेजा, क्या किसी ने आपको सत्य बात नहीं बताई? तो अभी तो नहीं कहते हैं। और फिर बोला कि मिराज तुम जाएंगे कोई लौकिक काम पर या फिर आएंगे। एक बार Satguru ने बोल लिया ना अपने मुख से कि तुम जाएंगे लौकिक काम पर या नहीं जाएंगे, या एक बार जाके फिर वापस आएंगे। तो सुंदर साथ जी फिर मिहिराज एक बार फिर लौकिक काम पर जाएंगे। तो उसके बाद प्रणाम भी किया और उसको बोला कि हे मिहिराज, तुम और बिहारी जी दोनों साथ में मिलकर, भेले मिलकर क्या करना, भोजन करिए। तो साथ में बैठने के लिए जब बोला सुंदर साथ जी, लेकिन मिहिराज तो बार बार प्रार्थना कर रहा है, किसको? बिहारी को, बिहारी जी महाराज को। लेकिन बिहारी महाराज झुक नहीं रहे। तब Satguru महाराज लेटे लेटे देख रहे कि दोनों परम धाम की आत्म हो, ये किसकी बात है, पहले ये ले लो, हमारी बात है। सुंदर साथ के बीच में धामधनी ने बताया ने कि मेरे साथ को जो कटुक वचन कहे ने वो मैं सही हो न जा वही। और धामधनी ने कीर्तन ग्रंथ में भी बताया कि जो ज्यो ज्यो साथ में होते प्रीत, त्यों त्यों मोई को होते सुख, ज्यो ज्यो साथ में होते विरोध, त्यों त्यों मोई को होते दुख। धामधनी ने क्या बताया कि साथ का दुख है ने, मान लो कि एक सुंदर साथ, ये कोई दूसरे की बात नहीं है, घटनाक्रम नहीं है, ये हमारी बात है कि एक सुंदर साथ को जो दुख देते दूसरे सुंदर साथ, तो वो दुख मेरे से सहिया नहीं जाता। क्योंकि धामधनी ने बताया कि सुंदर साथ मान रहे कि मैं तो सुंदर साथ को दुख दे रहा हूं, थोड़ी धामधनी को दे रहा हूं। या धामधनी ने क्या बताया कि जो दुख मेरी सयन को, तो सुख कैसा मोहे, हम तुम एक वतन के अपनी रूह नहीं दोए। और सुंदर साथ जी और भी आगे धामधनी बताएंगे। तो यहाँ एक सुंदर साथ दूसरे सुंदर साथ अरस परस कितना प्रेम करना चाहिए। सुंदर साथ जी धामधनी हमको प्रेम की बोला ने कि मेरे मीठे बोले साथ जी, तो हुआ तुम्हारा काम, तुम तो मेरे मीठे सुंदर साथ हो, तुम तो मेरे लाडले सुंदर साथ हो। हम मानते हैं कि भले ने सुंदर साथ को कष्ट पड़ रहा है ने, लेकिन सुंदर साथ का ये कष्ट नहीं है। ये किसका कष्ट है? ये धामधनी को कष्ट पड़, ये धामधनी को दुख हो रहा है। या धामधनी उस बात के माध्यम से हमको बता रहे हैं कि सुंदर साथ जी एक सुंदर साथ दूसरे सुंदर साथ को जब दुख देगा तो मेरे को दुख होगा। मान लेना कि मैं धनी को दुख दे रहा हूं, जो सुंदर साथ को दुख दे रहा हूं ना वो धनी को। और धनी ने एक जगह वाणी में यह भी बताया कि ओलिया लीला दोस्त कहे, दोनों में नहीं तफावत। बंदगी या की करो या मेरी, बीच में नहीं तफावत। बंदगी मेरी करो या मेरे यार दोस्त, मेरे सुंदर साथ की करो, हमारे बीच में तफावत नहीं है। मैंने कल भी बताया था ने कि हमारे Satguru कैसे है, दीपक जलाओ तो सब समान, वो उसके समान बनाना चाहते हैं ने, उसमें कोई गुरु शिष्य या भगवान भक्त ऐसा भेद नहीं है। तो हमारे धामधनी सुंदर साथ पर आया हुआ कष्ट भी नहीं देख सकते, और एक सुंदर साथ दूसरे सुंदर साथ को जब कष्ट देते वो भी हमारे धामधनी देख नहीं पाते, वो बहुत दुखी होते हैं। तो यहाँ भी बोल रहे हैं कि सुंदर साथ जी, ज्यो ज्यो साथ में प्रीत होती है, जो अरस परस अंदर का जो अंदर का एक मिलन होता है, एकात्म भाव, परमधाम का वाहदत भाव जब अंदर प्रकट होता है, तो मेरे अंदर, क्योंकि हम परमधाम के किस सागर से हम आए हैं? वाहदत के सागर से आए ने, हम सब एक रस है ने सुंदर साथ जी। वहां एक सखी के मन में बात उठे तो बारह हजार को पता लगता था ने सुंदर साथ जी। तो यहाँ भले हमारा सबका तन अलग अलग है, बताए ना धामधनी ने कि आत्म तो सौनी एक ज दिशे जुजवाते दिशे दे, भले देह अलग अलग है लेकिन आत्म सबके अंदर एक है। जीव का अंतस्करण अलग अलग है, जीव की लीला अलग अलग है, लेकिन आत्मा तो सबकी एक है। तो धामधनी तो तन की मन की सब आत्म की एक ही जान रहे हैं ना। तो हमारे अंदर जीव के भाव पर या गुणंग इंद्रियों के भाव पर या त्रण गुण के भाव पर जो हमारे अंदर भेद होगा होएगा सुंदर साथ जी, एक सुंदर साथ के दूसरे सुंदर साथ के बीच में, तो धामधनी तो धामधनी ने वाणी में बताया कि जो बात उठावे मन से वो पहुंचे सबे वतन, एक जरा छिपी ना रहे आगु इन खसम। तुम्हारे और मेरे अंदर जो थोड़ी सी बात यहाँ उठती ना सुंदर साथ जी, वो बात कहाँ पहुंच जाती? परम धाम में। एक जरा धनी के और हमारे बीच में एक बात छिपी नहीं रहती है। तो यहाँ बिहारी जी और श्री जी के बीच, मिहिराज के बीच जो बिहारी जी मतभेद कर रहे हैं, सुंदर साथ जी उसके अंदर भी रतनबाई की वासना थी, लेकिन धामधनी ने रोल ऐसा प्ले करने के लिए उसका हुक्म था कि उसका रोल ही ऐसा था ने। इस संसार के जो सुंदर साथ जी एक नाटक का जो एक मंच रचा गया है, तो ये मंच पर हम सब रो, रोल प्ले करने के लिए आए हैं ना। हम सब एक नाटक के पात्र है, समझ में आ रहा है? किसी को कोई अलग शोभा दी, किसी को और शोभा दी, किसी को अलग शोभा दी, तो सब रो, रोल प्ले कर रहे हैं। ये भी धामधनी की कृपा से हो रहा है, क्योंकि धामधनी के दिल की इच्छा कई अलग थी। जो बिहारी जी नहीं होते तो ये वाणी आज जो उतरने वाली है उतरती नहीं। तो ऐसे भी नहीं देखना, ये रतन भाई है ना परम धाम की हमारी वासना, लेकिन धामधनी ने ऐसा ही रोल प्ले करने के लिए उसको शोभा दी है। तो हम आगे बढ़े, तब साथ में बैठने के लिए, भोजन करने के लिए जब सतगुरु महाराज ने बोला तो सुंदर साथ जी बिहारी जी मना कर रहे। फिर मिहराज ने बोला कि नहीं हे सतगुरु महाराज, मिहराज ने सतगुरु को प्रार्थना की कि आप बोलिए ना उसको कि हमारे साथ ही बैठकर एक ही थाली में हम भोजन ले। तब सतगुरु महाराज ने बोला कि दोनों आत्म परम धाम की हो और दोनों के बीच में ये क्या हो रही है बातें, या रदल रद बदल क्या हो रही है, आप बैठिए ने। तब सुंदर साथ जी और भी तककार तो लिखते हैं कि दोनों साथ में तो बैठे सतगुरु महाराज के कहने पर, लेकिन बिहारी जी के अंदर का जो अंदर का भेद था, जो मतभेद हुआ, वो अंदर का दूर नहीं हुआ था। साथ में तो बैठे लेकिन एक ही थाली में दो भाग कर अलग अलग कर कर खाना खाया। ये दूस, दूसरे वित्तकार को लालदासी ने लिखा नहीं है सुंदर शाह जी। तो और हम आगे बढ़े, दोनों ने साथ में भोजन लिया और आगे धामधनी हमको बता रहे हैं कि फिर जब भोजन के बाद मिहराज को जब समय मिला तो सदगुरु महाराज के पास बैठे और बैठने के बाद अरब से लेकर जो जो घटना घटी वो सदगुरु महाराज को सब घटना जब बैठे ना उस टाइम तक की, मान लो आप अभी यही पल यही मान लो कि सदगुरु महाराज के पास दोनों आत्माएं भोजन कर रही है, वही पल तक की सब घटनाक्रम मिहराज ने किसको बता दिया? सदगुरु महाराज को, कि अरब से कैसे कैसे धन संपत्ति किस किस से हाथ में गई और यहाँ कब पहुंची, कैसे पहुंची, कितना कष्ट पड़ा, ये सब बातें बताने लगे। और उसके बाद बोला कि कोई बात नहीं मिहराज, जो भी हुआ है वो धनी के हुक्म से हुआ। उसके बाद सुंदर साथ जी जो जागणी का उत्तरदायित्व, कल मैंने बात थोड़ी जोड़ ली थी इसलिए कि मिलन के बाद 22 दिन जो उसका मिलन रहता है, तो 22 दिन उसका मिलन रहा और जो जो प्रमुख बातें थी, मुख्य मुख्य बातें थी, वो सब जागणी की संबंधित वो सब बातें बता दी। और उसके बाद यहाँ धामधनी ने लालदास जी महाराज के धाम हृदय से महामती के शब्दों में बताया। क्या बताया कि सतगुरु महाराज की सूरत निज धाम फिर गई। सुंदर साथ जी, और क्या कहा, 22 दिन के बाद जो जो बातें बतानी थी वो इंद्रावती की आत्म को बता दी। और सतगुरु महाराज ने चौथे दिन की लीला भादरवा सुद विक्रम सवन संवत सत्रह सौ बार भादरवा सुद चौदसना दिवसे बुधवारी मध्य रात भई धनी भये अलग। कल हमने प्रसंग को थोड़ा जोड़ दिया था, लेकिन प्रसंग बीच का आधा था वो आज ले लिया। तो बुधवार को बिहारी जी को कई सनंद भई, बिहारी जी को थोड़ा मालूम हुआ, ज्यादा तो नहीं, लेकिन श्री जी तो मिहिराज तो अपने घर पे चले गए थे। तो सुंदर साथ जी चौथे दिन की लोला, लीला पूर्ण करने के बाद पांचवें दिन की लीला प्रारंभ होती है। लेकिन हुआ क्या, ये प्रसंग को हम आगे जोड़े। सुंदर साथ को ऐसा लगा 313 आत्माएं तो जगी, लेकिन Tartam-Vani का अवतरण नहीं हुआ था। Tartam-Vani का अवतरण अभी होगा सुंदर साथ जी। तो ता-, Tartam-Vani का अवतरण न होने के वजह से सबने मान लिया कि हमारे धाम के धनी परम धाम चले गए। क्या माना? हमारे धाम के धनी परम धाम चले गए और गादी पर कोई विराजमान नहीं है। मैं रोज ही बताती हूं ना सुंदर साथ जी आप सबको कि धाम धनी परम धाम कभी भी जाएंगे नहीं। जहां तक हमारी लीला चालू रहेगी, छठे दिन में सुंदर साथी लीला जब पूर्ण नहीं होगी, और धाम धनी ने वाणी में भी बताया कि रह न सकूं मैं रूह बिन, रूह रह न सके मुझ बिन, मैं रूहों के बिना नहीं रह सकता, रूह मुझ बिना नहीं रह सकती। तो धामधनी छठे दिन की लीला तब पूर्ण होगी कि जब हमारा खेल खत्म होगा। हम जब खेल को पूर्ण रूप से देख लेंगे तभी हम साथ में चलेंगे। और हमने जो बड़ा बड़ा दावा मूल मिला में किया था, जो कॉल किए थे धामधनी के सामने, तो वो भी हम दावे निभा भी नहीं रहे हैं सुंदर साथ जी। तो धामधनी अभी भी खेल को छोड़कर जाने वाले नहीं है, लेकिन वाणी नहीं थी ने। तो सुंदर साथ को क्या हुआ पता है? मैं रोज ही एक बार नाम, रूप, तत्व और गुण, ये चारों की बात बार बार क्यों दोहरा रही हूं? क्योंकि सुंदर साथ को उस टाइम पे भी यही हुआ कि सतगुरु के अंदर शक्ति लीला कर रही थी। किसकी? अक्षरातीत की जो आवेश शक्ति जोश के साथ लीला कर रही थी। लेकिन सुंदर साथ ने किसको धामधनी मान लिया, किसको सतगुरु मान लिया? देवचंद्र जी के रूप को, जो नाम धारण किया था। इसलिए तो मैं बोलती हूँ कि 5 दिन तक जो तन धारण किया वो तो यहाँ का था, चाहे कृष्ण का हो, चाहे मोहम्मद का हो, या चाहे देवचंद्र जी का हो, चाहे मिहिराज का हो। देखो इस टाइम पे भी सुंदर साथ की हालत क्या हुई, कि उसने माना कि हमारे धाम धनी परम धाम चले गए, हमारा नाता यहाँ पूरा हो गया, बस कोई संबंध हमारा रहा नहीं, तो अंदर वाले स्वरूप की पहचान नहीं हुई, तो आगे क्या लीला हुई? तो मूल निस्बत की पहचान। सुंदर सा जी, निस्बत की पहचान बहुत गहरी बात है। जब तक हम निस्बत की पहचान नहीं कर लेंगे ने, अभी हम कैसे चल रहे पता है? धामधनी वाणी के रूप में हमारे घर में आ गए, वाणी के स्वरूप के माध्यम से। ऐसे हम सेवा पूजा भी कर रहे हैं, मैं रोज एक बार ये बात रखती हूँ, और वाणी मंथन भी कर रहे हैं, ध्यान में भी आज बैठ रहे हैं, लेकिन अभी जो अंदर निस्बत का पता नहीं होता कि मेरा मूल तन वहां बैठा है, मैंने उसको देख लिया, या मूल मिलावे में मूल स्वरूप मध्य में सिंहासन पर विराजमान है, वो स्वयं मेरे धाम के धनी है। और अंदर से जब हमको पता लग जाना चाहिए कि नहीं वही मेरे धाम धनी है, ये संसार में जो मैंने झूठे शरीर धारण किए ये तो नश्वर है, एक दिन ये तो छोड़ना है। सुंदर साथ जी, ये झूठे कुटुंब कबीले के जो हमारे संबंध बने हैं ये तो एक दिन छोड़ना है। तो यहाँ के जो प्रतीक, यहाँ के संसार में जो हमारे गृहस्थ में जो संसार के रिश्तों के साथ हमारा संबंध बनता है, उसके प्रति जो हमारा लगाव है, उसकी जो हमको पहचान बनी है अंदर से, वो ये पहचान जब धाम धनी के प्रति गहरी बनेगी और पूर्ण पहचान बनेगी, तभी तो नाता की पहचान होगी। समझ गए? वो पहचान हमारे दिल में अभी उठ नहीं रही कि वही हमारे पति है। सुंदर सा जी, एक बार पहचान हो जाती ने तो ये खेल में खड़ा रहना हमारे लिए मुश्किल हो जाता। समझ गए? देखो ना, मोमिनों ने उस टाइम पे जब पहचान कर ली, वही पल में वहां गिर चुके बंगला जी में, श्वास भी पानी पीना हराम कर दिया नहीं। सुंदर, हमें तो 400 साल से ऐसे ऐसा आराम में जी रहे, कोई जाने की जल्दी भी नहीं है। समझ गए? इसलिए धामधनी ने वाणी में बताया, देख तू निसबत अपनी मेरी रूह। सुंदर साथ जी, ते तेरे कानों सुने। यहाँ धामधनी क्या बता रहे कि सिर्फ इंद्रावती ने नहीं सुना था। जब उतरते टाइम खेल में, जब ब्रज में उतरे हम पहले ब्रह्मांड में, तभी सिर्फ इंद्रावती ने बड़ा दावा या कॉल नहीं किया था। सिर्फ ये दोनों आत्मा या और जो जगी उसने ही सिर्फ कॉल नहीं किया था। तेने तूने तूने भी हे आत्म, तूने भी तेरे कानों से सुना है उस टाइम पे कि हाँ धनी, एक बार नहीं सौ बार देखो अजमाई के कैसे बड़े बड़े सुंदर साथ जी हमने दावे किए ने और कॉल भी किए ने कि धनी हम नहीं भूलेंगे आपको।
या धामधनी याद दिला रहे सुंदर साथ जी। तो सुंदर साथ मूल निस्बत के नाते को भी भूल गए उस टाइम पे। उसने क्या, उसकी श्रद्धा, उसकी निष्ठा, उसका विश्वास, उसका ईमान कहाँ रहा? सिर्फ गादी पर रहा या गुरु पर रहा, या इसलिए तो पहचान नहीं पाए, और नाम पर रहा। क्योंकि जो नाम पर रहा इसलिए उसको ऐसा लगा कि भाई Satguru चले गए, वो धाम चले गए, तो तन पंचमहाभूत का था। अंतर ध्यान लीला के बाद हमने पत, हमको पता है ना, नौ देवरी में उसको सुंदर सा जी समाधि भी दे गई ने। और जो नाम को पहचानते थे Satguru के रूप में, और उसको ऐसा लगा कि गादी पर बैठने वाला कोई नहीं रहा, तो बस तीनों ही पहचान की। सुंदर साथ सब माया में डूब गए। मैंने बोला ना, तीन सौ तेरह आत्माएं जगी, फिर माया में सो गई, क्योंकि वाणी तब उतरी नहीं थी। और आगे धामधनी ने बताया कि पहले ही ये लोमोभुज में लिखा गया था। किसमें? एक कते परंपरा का जो एक धर्म ग्रंथ है लोमोपुज। लोह मतलब लोखंड, जो हम गुजरा गुजराती में बोलते ने, तो जो लोह लोहे की तख्ती होती ने, उस पर लिखा गया था। कैसे? तो ये बताया कि लोमोभुज में पहले से लिखा था, ऐसा ही घटा, ऐसे ही घटना घटित हुई। तो जो धर्म ग्रंथ इस्लामिक जगत के लोमोफुज, उसमें ऐसा ही लिखा गया था सुंदर साथ जी, वो इस्लामिक जगत उस पर यह मानते आ रहे हैं कि एक लोहे की तख्ती है, कहाँ है? तो जबरूत और लाहूत, अक्षरधाम और परमधाम, दोनों के बीच में एक लोहे की तख्ती रखने रख दी गई है। उस पर कुरान की जो आयतें लिखी हुई है, जब मोहम्मद साहिब के यहाँ जोश में जब कुरान उतर रहा था, कुरान की आयतें उतर रही थी, तो जब्राइल के जोश के फरिश्ते वहां से जो लो, लोहे की तख्ती पर आयतें लिखी है, वो आयतें जब्राइल के जोश लेकर यहाँ आता था और कुरान में लिखते। वो ऐसा मानते हैं, उसको पता नहीं है। क्या पता नहीं है कि वहां कोई परमधाम और अक्षरधाम, जबरूत या लाहूत के बीच में ऐसे कोई लोहे की लोखंड की तख्ती रखने की जरूरत नहीं है। वहां कोई चीज जाती नहीं है तो आने की कोई प्रश्न ही नहीं उठता। सुंदर सा जी, धामधनी ने वाणी में बताया कि परम धाम की एक कंकरी उड़ावे चौदे तबक, बताया ने, परम धाम की एक कंकरी, वहां से कौन आते तो चौदह लोक का कोई सुंदर सा जी कोई अस्तित्व रहता भी नहीं है। तो वहां से ऐसे दामदनी ने बताया कि अब कहो रे इश्क की बात, इश्क शब्दातीत साक्षात। परिक्रमा ग्रंथ की पहली चौपाई में बताया, अब कहू रे इश्क की बात, इश्क शब्दातीत साक्षात, जो कदी आवे मीने शब्द तो चौदह तबक करे रद्द। क्या बताया? ये प्रेम है, प्रेम ब्रह्म दो एक है। प्रेम कली अति संकरी या में दो न समाय। सुंदर सा जी प्रेम राज्य के स्वरूप है, राज्य प्रेम के स्वरूप है। वहां जो प्रेम आ जाता तो राज्य मान लो पहचान हो जाती राज्य की। तो बताया कि जैसे अंदर प्रेम आया, पहचान हुई, तो ये चौदह तबक का अस्तित्व आत्मा के लिए रहता नहीं है। तो ये उसका बातूनी भाव यह था सुंदर साथ जी कि अक्षरातीत पारब्रह्म की जो सत्य ज्ञान धारा है, जो ज्ञान धारा वो वाणी के रूप में उतरी ने सुंदर साथ जी, ये ज्ञान धारा वाणी के रूप में उतरी और राज्य के आवेश और जोश के माध्यम से महामती के धाम दिल में ये वाणी की आवेश धारा, रस धारा प्रवाहित हुई ने, तो उसको ये पता नहीं था। हम आगे बढ़े तो सुंदर साथ भूल गए और यहाँ बताया कि पहले से लोमो फूज में लिखा गया था और सब सुंदर साथ अपने घर में माया में चुपचाप बैठे रहे, नहीं चितवनी, नहीं चर्चा, कुछ नहीं, सब बंद हो गया। क्योंकि चितवनी चर्चा सब होते थे ना, वहां बगीचे में स्थान चर्चा का बन गया था। जब वो चुगलखोर ने चुगली कर दी उसके बाद तो वहां चितवनी चर्चा का सब कुछ बंद हो गया। चुपचाप अपने घर में बैठ गए और किसी का नाता ही नहीं है। हमारे धनी अक्षरातीत है, हम कहाँ से आए, हम कौन है, ये सब नाते भूल गए कि मैं कौन, कहाँ से आया और कहाँ है मेरा घर। ये सब बातें मोमी ने भूल गए, ब्रह्मात्मा ये सब भूल गई। तो ऐसे में सुंदर साथ जी बालबाई आई। क्या कौन आए? बालबाई आई। बालबाई आई, बालबाई ने बोला, गांगजी भाई की बहन, उसने बोला कि हे मिहिराज, वो एक समाचार लेकर आई। उसने बोला कि मिहिराज, गद्दी तो आज खाली हो गई, सदगुरु थे तब तक सुंदर साथ आते थे, चर्चा सुनते थे, ऐसे सुंदर साथ की भीड़ लगी रहती थी। देखो सदगुरु महाराज के अंदर साक्षात अक्षरातीत के आवेश लीला करते थे, तो वो गादी की महिमा तो बहुत है और गरिमा भी है, महिमा भी है, तो गादी खाली रहनी चाहिए नहीं। तो आप इस पे बार उसके बारे में थोड़ी विचारणा कीजिए, विचार विमर्श कीजिए।
फिर आगे वालबाई ने बताया कि हे मिहिराज, हो गादी में जो धार्मिक क्षेत्र के अधिकारी या वारिस तो आप ही हो, लेकिन नस्ल थे ले, वारिस नस्ल से ले, एक वंश में मैंने बोला ना रक्त के संबंध से ले, तो कौन है? बिहारी जी। मैंने थोड़ी देर पहले भी बोला था, तो चलो बिहारी जी को बैठाना है। तब मिहिराज ने बोला कि वो बात तो अच्छी है, मेरे को अच्छा लग रहा है, कोई बात नहीं, आपने जो सोचा और सब सुंदर साथ ने जो भी मसलत करके सोचा वो बात मैं सिरोधार्य करता हूं, मेरे सिर पर है, चलो वही काम हम करें। फिर मिहिराज ने सोचा कि सुंदर साथ की इच्छा तो बिहारी जी महाराज गादी पर आएंगे, वो सुंदर साथ की इच्छा नहीं है, क्योंकि बिहारी जी महाराज से सुंदर साथ दुखी है, लेकिन मेरे को क्या करना पड़ेगा? सब सुंदर साथ को समझाना बुझाना पड़ेगा, तब सुंदर साथ राजी होंगे। ऐसे सुंदर साथ मानने वाले नहीं है, लेकिन मैं सब सुंदर साथ को समझाऊंगा और सबको सबसे पहले मैं प्रणाम करूंगा और आगे सुंदर साथ भी प्रणाम करेंगे पीछे से। तो चलो बाल भाई, आप सब सुंदर साथ को संदेश दे दो कि कल बिहारी जी महाराज को गद्दी पर बिठाना है। तो वो तैयारी में सब लग गए और एक दिन नक्की भी फाइनल भी निर्णय भी ले लिया। तो बिहारी जी महाराज को Satguru महाराज ने भादरवा सुद चौदस अंतर ध्यान लीला की। और भादरवों के बाद क्या आता है? आसो। आसो महीने में बिहारी जी महाराज को सुंदर साजी चाकले गादी पर बैठाया गया। तो आगे के प्रकरण में हम देखेंगे वाणी अवतरण कैसे होगा और बिहारी जी महाराज गादी पर बैठे तो क्या क्या लीला होगी, ये धामधनी हमको आगे के प्रकरण में बताएंगे। बिहारी जी महाराज को विक्रम संवत सत्तर सौ बारह का ही समय है और मिहिराज ने सब जगह पत्र लिखकर, सब जगह पत्र लिख लिख कर सबको संदेश दे दिया, सबको समाचार दे दिया कि बिहारी जी महाराज को Satguru महाराज की गादी पर विराजमान किया गया है। तो सब सुंदर साथ को चर्चा सत्संग के लिए यहाँ आना है। सुंदर साथ जी, मिहिराज ने क्या किया, सब सुंदर साथ को एकत्रित करके परमधाम की, ब्रज रास की ऐसी बातें की चर्चा भी शुरू कर दी और सुंदर साथ को समझाने भी लगे। सुंदर साथ का मन तो नहीं लग रहा था, लेकिन समझाने लगे कौन? मिहिराज। और इतना भी नहीं, और आगे जो सुंदर साथ की इच्छा नहीं थी उसको भी खंडनी और तीखे शब्दों में समझाया, कटु वचनों से भी समझाया कि भाई आपको भले इच्छा न हो, लेकिन हमारे सदगुरु महाराज की न, जो वंशज में आज रक्त के संबंध से बिहारी जी महाराज हमारे धाम धनी है, उसको गद्दी पर बैठाया है, तो आपको धाम धनी के रूप में मानना पड़ेगा। तो ऐसे समझा बुझाकर सुंदर साथ का मन माया की ओर से हटाकर किसकी ओर लगाया? धामधनी और चर्चा की ओर लगाया। और इतना भी नहीं, जो मार्ग बंद हो गया था, मैंने बोला ना चर्चा चितवनी सब कुछ बंद हो गया था, तो आगे क्या किया? वो मार्ग को अग्रसर किया, फिर चालू किया। कैसे चालू किया सुंदर साथ जी? मिहिराज ने प्रयास किया, मेहनत की कि नहीं सुंदर साथ जी उसकी चर्चा तो आपको सुननी पड़ेगी। तो बिहारी जी महाराज समय, दोनों समय, सुबह और शाम, प्रांत और संध्या को दोनों समय चर्चा करने लगे। यहाँ धामधनी ने बताया कि चर्चा करे धाम की बिहारी जी बाहर। क्या बताया? चर्चा करे धाम की बिहारी जी बाहर, क्योंकि बिहारी जी महाराज के अंदर सुंदर साथ जी, मैंने बताया ना उसको ऐसे ही रोल दिए थे कि बिहारी जी महाराज के अंदर ज्ञान का यथार्थ प्रकाश नहीं था, वास्तविक ज्ञान के अंदर जागनी अभी नहीं हुई थी, ऐसे तो वाणी भी नहीं उतरी थी। और सदगुरु जब चर्चा करते थे तो ऐसे रुचि से उसने चर्चा भी आत्मसात नहीं की थी। तो यहाँ लालदास जी महाराज ने स्वयं महामती के शब्दों में लिखा कि बिहारी जी महाराज ऐसे बाहर बाहर वाली ऐसे कोई दृष्टांत दे के ऐसी दुनिया की लौकिक चर्चा करने लगे। तभी यहाँ लीलारस सागर या वृत्तांत मुक्तावली दोनों में एक बात बताई गई है, लालदासी ने तो नहीं बताई, दोनों में एक प्रमाण दिए गए हैं, क्योंकि अभी फूलबाई का आएगा ना आगे, जब धोराजी जाएंगे तभी। तो यहाँ बताया कि एक सुंदर साथ दो कोस की दूरी पे, एक कोस बराबर चार किलोमीटर या तीन किलोमीटर जो भी लो, तो दो कोस की दूरी से एक सुंदर साथ रोज चर्चा के लिए आते थे। लेकिन उसके पारिवारिक थोड़ा संकट, थोड़ी मजबूरी और वो पहुंच नहीं पा रहे थे। तो उसने बिहारी जी महाराज के पास एक एक दिन एक टाइम की छुट्टी मांगी कि हे धामधनी, हे बिहारी जी महाराज, मैं दो, दोनों टाइम नहीं आ सकूंगा, तो मेरे को एक टाइम की छुट्टी दे दीजिए, मैं एक टाइम आऊंगा। तब बिहारी जी महाराज ने क्या बोला कि आपको दोनों टाइम आना नहीं है। सुंदर साथ जी देखो धामधनी कैसे लीला करवा रहे हैं, मेरे को ये प्रसंग कहने के लिए इच्छा नहीं हो रही है, लेकिन बताना पड़ेगा, क्योंकि धोराजी जाएंगे तो फूलबाई का जो पहला देह त्याग, उसके बाद तेजकुरी धामधनी सुंदर साथ जी हमको ये प्रसंग में ले जाएंगे ना।
तो यहाँ धामधनी की ऐसी विचित्र जो लीला चल रही है, मैंने बताया ना माया से कोई छूट नहीं पा रहे। माया का इतना बल है सुंदर साथ जी, माया इतनी बलशालिनी, इतनी जोरावर है। तो यहाँ बताया धामधनी ने क्या बताया, तो बिहार जी महाराज ने बताया कि दोनों टाइम क्यों, एक टाइम क्यों, दोनों टाइम आपको आना नहीं है। तो वो सुंदर साथ बहुत दुखी हो गए। या तो ये वितककारों ने बताया है कि सात दिन तक दरवाजे पर भूखे रहे, बिहार जी का दिल पिघला नहीं, दिल पसीजा नहीं, सुंदर साथ जी अंदर कोई दया नाम की चीज भी नहीं थी। और उसके बाद क्या हुआ, उसको लगा कि एक मिहिराज ऐसा है कि उसके चरण कमल का आश्रय मेरे लिए बस अंतिम है। तो मिहिराज के घर पे चले गए। तभी मिहिराज राज दरबार में नौकरी के लिए गए थे, अभी घर पे आए नहीं थे। तो वहां जाके फूलबाई ने माना कि हमारे घर में आने वाले कोई भी हो, चाहे सुंदर साथ हो या कोई भी आए आत्म हो, हमारे लिए अतिथि के रूप में होती है या सुंदर साथ आए तो उसका स्वागत करना, सम्मान करना या खाने पीने की जो भी जवाबदारी निभाना हमारा कर्तव्य बनता है। तो उसने क्या किया, वो जो सात दिन से भूखे सुंदर साथ थे उसको खाना खिलाया। बेचारे सात दिन से खाए नहीं थे। वो पता किसको लगा, बिहारी जी महाराज को लग गया। अभी मिहिराज राज दरबार से सीधे पहले कहां जाते थे, बिहार जी महाराज का दर्शन करने के लिए, सुंदर साथ का देखने के लिए, उसका भी दीदार और उसके वहां चर्चा करने के लिए जाते थे। तो दोनों टाइम वहां जाते थे, सुबह भी जाते थे और शाम भी जाते थे। बिहार जी महाराज गादी पर आए तो अभी सुबह भी जाते थे और शाम भी जाते थे। तो सुंदर साथ जी जब राज को दरबार से वो सीधे मंदिर में आए, कहाँ, बिहार जी महाराज जहां थे वहां आए। तो वहां जाने के बाद बिहार जी महाराज ने अपने द्वारपालों को बोल दिया कि उसको अंदर आने नहीं देना। उसने बाहर ही रोक लिया। तब मिहिराज ने प्रश्न पूछा कि किस कारण से मेरे को रोक रहे हो? तभी उसने बोला कि अंदर जाके मैं बात पूछ लूं। तो अंदर पूछा तो बिहारी जी महाराज ने बोला कि अंदर बुलाओ, पहले बात को सफाई करनी है। फिर मिहिराज अंदर गए, फिर बात की सफाई हुई कि बोला कि आपकी धर्मपत्नी ने जिस जिस सुंदर साथ को मैं बहिष्कृत करता हूं, धर्म से बाहर निकलता हूं, निकालता हूं, Nijanand संप्रदाय से बाहर निकालता हूं, उसको उसको कौन रखते हैं?
यहाँ अभी तो पहला प्रसंग हुआ, तो आपकी पत्नी ने क्या किया, अभी आगे बहुत आएंगे। आपकी पत्नी ने उसको स्थान दिया दिया है, उसने अपने चरण में लिया है। तो यहाँ बताया कि ये कोई काम तो सुंदर साथ का तो ये फर्ज बनता है, कर्तव्य बनता है कि कोई भी सुंदर साथ घर में आए तो सुंदर साथ जी हमारा क्या कर्तव्य बनता है, साथ की सेवा करना। आगे आएंगे मिहिराज जो साथ की सेवा करेंगे सुंदर साथ जी धामधनी के स्वरूप मानकर, तो यहाँ हमारा भी ये कर्तव्य बनता है। और एक बात ये रखनी है सुंदर साथ जी कि जो मिहिराज ने जब बिहारी जी के सामने बात रखी और बिहारी जी ने बोला कि मैं साथ को बाहर निकालूं, उसको क्यों रखा आपकी फुलबाई ने, तो आपको धर्म જોઈએ, धर्म चाहिए या धर्म पत्नी? सुंदर साथ जी धामधनी ने भी परम धाम से आत्माओं को क्या बाहर निकाला? निकाला। वो भी नहीं कर सकते ना परम धाम से वो काम। तो धामधनी ने वाणी में बताया कि मैं सब काम परम धाम से कर सकता हूं, लेकिन एक काम मेरे से भी नहीं होता है। क्या? मेरी आत्माओं को मेरे चरण कमल से अलग करना, और एक दूसरा काम ये कि मेरी आत्माओं को दुख देना। ये दो काम मेरे से भी होता नहीं है कि मेरी आत्मा मेरे सामने दुखी हो और एक क्या कि मेरे चरण कमल से अलग हो, तो परम धाम से बाहर निकाल देता या साथ से या संप्रदाय से बाहर निकालने से वो निकल नहीं जाता, बोलने से कुछ होने वाला नहीं है सुंदर साथ जी। तो यहाँ मिहिराज ने, मिहिराज को बिहारी जी ने बोला कि धर्म चाहिए या धर्म पत्नी। सुंदर साथ जी उस शब्द पर सोचना, जो मैंने किस्सा किया ने वो सामान्य किस्सा नहीं है। अभी उस प्रसंग पर हम गहराई से जानेंगे। उस टाइम पे आप अपनी आत्म को रखिए या अपने वजूद को, अपने शरीर को रखिए कि आपके सामने वही धर्म संकट आता, समा-, समझ में आ रहा है? वही धर्म संकट जब हमारे सामने आता तो हम क्या सोचते, उस टाइम पे हम क्या विचार करते? ये कोई सामान्य सा प्रसंग नहीं है। मैंने पहले जो घटनाक्रम के रूप में बताया, कहने का भाव तुम्हारा अलग था सुंदर साथ जी, ये कोई सामान्य प्रसंग नहीं है। उस टाइम पे मिहिराज पर क्या बीती होगी, क्या हाल किया होगा उसका, उसने। इतना छोटा सा चरण है लेकिन बहुत गहरा है।
आज हम 400 साल से वाणी उतर गई, घर में राज्य भी पधरा दिया बहुत समय से, आज पहचान भी हो गई है सुंदर साथ जी, लेकिन हमारे सामने जब ये प्रश्न खड़ा होता तो हम क्या बोलते? हमको धर्म पत्नी या धर्म पति चाहिए, धर्म नहीं चाहिए। मिहराज ने क्या बोला कि हे धामधनी, हे बिहारी जी महाराज, मेरे को धर्म चाहिए। धर्म धर्म रक्षति रक्षित, जो मैं धर्म की रक्षा करूंगा तो धर्म मेरी रक्षा करेगा। मेरे को धर्म बार बार नहीं मिलेगा। धर्म पत्नी तो मेरी नियति में होगी, मेरे नसीब में तो मेरे को मिले जाएगी, लेकिन मेरे उसके प्रति रुचि भी नहीं है, मेरे को धर्म चाहिए। सुंदर सा जी, हमारे सामने संसार में, गृहस्थी परिवार में या लौकिक कोई भी कार्य में हमारे सामने छोटा सा एक कोई काम उठता या कोई लौकिक दुख आ जाता तो हम कितने चिंतित हो जाते और तभी हम क्या सोचते, ऐसे संकट आते तो हम धाम धनी को छोड़ देते। क्या करते? धर्म तो बहुत दूर की बात है, धर्म पत्नी भी सुंदर सा जी, लेकिन हम धर्म को भी छोड़ देते। हमारा ईमान, हमारा विश्वास कितना है पता? रूह की माफक। पता है तुल के आंख, जो आंकड़े के वो तुल होते हैं ना, वो तुल का आंख जैसे बिना घर में बिना पवन पंखे की हवा के बिना वो उड़ता रहता ने, तुल का आंख छोटा सा रुई जैसा होता है, रुई जैसा तुल का आंख होता है। पंखे की हवा भी न हो, बाहर की हवा भी नहीं आती हो तो भी अंदर उड़ता रहता है। ऐसा हमारा ईमान है, हमारा विश्वास सीधा ही डगमगा जाता। आज मिहराज ने क्या रास्ता चॉइस किया, क्या रास्ते को चुना, आप सोच लेना। मैं ज्यादा लंबी विस्तार से बात नहीं करूंगी सुंदर साथ जी। देखो, धर्म के नाम पर आज मर फिट रहे हैं ना सुंदर साथ जी। आज हमको पहचान हुई, हम संसार के नाम पर आज और भी स्वतंत्र दिन है सुंदर साथ जी, स्वतंत्र दिन है ना आज, इंडिपेंडेंस डे, पंद्रहवीं अगस्त है सुंदर साथ जी। आज उन्नीस सौ सैतालीस में जब हमारा देश आजाद हुआ, आज दिन भी वही है कुर्बानी का, जो हमारे महापुरुषों ने, जो लोखंडी पुरुष या जो भी कहो लोहे का पुरुष, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, गांधी जी, आज हम जो मोमिनों ने, मैं तो मोमिन ही मानूंगी, आत्मा ही मानूंगी, जो भी हो उसके अंदर धामधनी पहचानेंगे उस आत्मा को। लेकिन आज वो आने के बाद देश के लिए कुर्बानी दी। किसके लिए दी? देश के लिए दी। ये भी कुर्बानी की तो बात है। हम छोटी सी बात लेकर बैठ जाए कि एक प्रसंग तो सिर्फ मिहारी, मिहराज का है, धर्म पत्नी चाहिए, धर्म चाहिए। आज भी कुर्बानी की बात है। देखो, तभी जवाहरलाल नेहरू, गांधी जी या सरदार वल्लभ भाई पटेल, आज हमने देखा ना पाकिस्तान और जो इंडिया का, भारत का जब अलग-अलग हो रहे थे, तभी आज हमारा देश जो आज क्या होगा, किस स्तर पर होगा, सब सुंदर सा जी तभी हो जो महापुरुषों ने कुर्बानी नहीं दी होगी इस राष्ट्र के लिए, इस देश के लिए। आज जो हम शांति से यहाँ बैठे हैं ना, तो आज ये लोगों को याद करो जो हमारे देश के लिए शहीद हुए। ऐसे हमारे सैनिक भी बहुत शहीद हुए, लाखों लोगों ने सुंदर शाह जी इस देश को आजाद करने के लिए जितनी नदियां आज संसार में बह रही है, जितने सागर में जल है वो कम पड़ेंगे। इतनी लोही की नदियां, रक्त की नदियां बही है सुंदर साथ जी। इतनी हड्डियों के ढेर के ढेर हो गए हैं, इतने लोग शहीद हुए देश को आजाद करने के लिए। आज हम तो शांति से बैठे हैं ना, हमने क्या कुर्बानी की। जब दिल्ली का प्रसंग आएगा तभी मैं कुर्बानी पर लूंगी बात और भी आगे। जो हमारे सैनिक भी आज भी देखो देश की सरहद पर, बॉर्डर पर, आज कितने एक ही माँ के एक एक, एक, एक एकलौते संतान, एक ही पुत्र। मैं कई बार माता जी की बात आती ना, जब वो नैवेद्य की नैवेद्य धराते ना वो माता जी का, तभी मैं कई बार बात रखती कि जो 33 करोड़ के नाम पर आज हम देवी के जो नैवेद्य धरा रहे, चाहे लापसी हो, चाहे लाडू लड्डू हो, या जो भी हो, खीर पूड़ी जो भी हो, तो नैवेद्य कराते हैं। सुंदर सा जी वो लोगों को देखो सिर्फ, तभी वाणी नहीं थी जवाहरलाल या गांधी जी उस टाइम पे जो वाणी होती ने सुंदर सा जी, वाणी थी, सॉरी पहचान उसको नहीं हुई थी, वाणी थी। मेरे को 400 साल पहले की बात याद आ गई, इसलिए मैं उससे पहले की बात ले ली। वाणी थी लेकिन उसके पास पहुंची नहीं थी, उसके पास पहुंची नहीं थी, उसको पहचान नहीं हुई थी। तो भी आज देश के लिए कैसे कुर्बान हो रहे हैं। ये आज का जो दिन हम बैठे ना, देश स्वतंत्र हुए, छब्बीसवीं जनवरी प्रजासत्ताक दिन है ना सुंदर शाह जी, प्रजा को एक सत्ता हाथ में आई, लेकिन आजाद कब हुए? आज के दिन हुए सुंदर साथ जी। तो मेरे को जो मैं माता जी की बात आधी रखी तब नैवेद्य धराते ने, तो मैं कई बार बात रखती हूँ चर्चा में कि जो एक लोग थे एक ही संतान अपनी माता ने अपनी बॉर्डर पर देश की रक्षा के लिए दिए दिए, आज गवर्नमेंट उसको सैलरी जो भी पगार दे रही है वो दे, देती है तो कितना दे सकेगी, लेकिन एक बेटे को कुर्बानी के लिए सरहद पर भेजा है सुंदर शाह जी, वो नैवेद्य है। समझ गए? उसने जो माने अपने एक ने एक पुत्र को, किसी को दो होगा किसी को एक होगा, ऐसे पुत्र को आज सरहद पर भेज के जो हमारे देश की रक्षा के लिए भेजा है, वो माँ वास्तव में सच्ची कुर्बानी और देश के लिए सच्चा निवेद और एक भारत माता की, वो माँ नहीं पत्थर की मूर्ति को माँ बनाकर नैवेद्य करी, वो माँ नहीं। ये भारत माता क्या है? एक हमारी माँ है ना। हम अभी तक जो बोलचाल की भाषा में हम समझते आ रहे हैं कि पृथ्वी भारत माता एक हमारी माँ है, तो भारत माता की माँ की संतान के लिए, उसकी रक्षा के लिए, जो संतान को रक्षा के लिए कहाँ भेजा है? सरहद पर, बॉर्डर पर। तो सच्चे निवेद क्या है? वो है। पता नहीं, वो तो अंदर होम भी जाते ने, कुर्बान भी हो जाते, मर भी जाते, पता भी नहीं रहता ने कि घर में वापस लौटेंगे या नहीं लौटेंगे। तो आज का वो दिन, ये दिन सुंदर साथ जी यहाँ यह भी बताया कि मिहिराज ने तभी ये कुर्बानी करके बताई, ये कोई कम कुर्बानी नहीं है। और आगे की यात्रा में हम कुर्बानी और देखेंगे सुंदर साथ जी। ये मैं रोज ही कहती हूँ, वितक करने की चर्चा नहीं है सुंदर साथ जी। मैं क्या करूं, मेरे को हर घटनाक्रम बोलना पड़ता है, कहना पड़ता है। ये रहने की बात है, ये प्रैक्टिकल रहने की बात है सुंदर साथ जी, ये कहने की बात नहीं है, ये हमारी बात है। मैं परसों भी बोली थी कि ये विरह और प्रेम का सौदा है, ये कोई नौ प्रकार वाली भक्ति की बात नहीं है कि मैं घटनाक्रम, इतिहास और हिस्ट्री कह दूं आपको। बस स्वयं रह के आप संसार में और धामधनी के साथ हमारा सिर मूल मिला में ऊंचा हो, ऐसा ना बोलना पड़े कि धामधनी हम परातम में जब मिलेंगे तो कैसे हमारा मुंह सिर, बोला ना कि परातम पहुंच से पवाड़ा परातम मोजार, ऐसा बोलने धाम माए धनिया ऊंचू केम जोईसु पहुंच से पवाड़ा पर आतम मोजार, ऐसा बोलने का मौका धामधनी के सामने आ ही नहीं। बस यहाँ ही कुर्बानी। मैं तो यही कहती हूँ सुंदर साथ जी कि हर पल आपका न्याय होना चाहिए।
वहां जाके क्यों न्याय दे? हमारे जीव को भिस्त में जाके न्याय नहीं देना है, यहाँ हर पल न्याय कर दो ने, अंदर से इतना निर्मल बना दो कि जैसा बाहर है ऐसा ही अंदर। तो धामधनी एक पल बताए ने कि जैसा बाहर होते होवे ऐसा दिल, तो अदखिन पियू न्यारा नहीं माहे रहे इल मिल। लेकिन बाकी तो बताया कि अंदर नाही निर्मल, फिर फिर नहावे बाहर, कर देखाई कोटबेर तो ये ना मिलियो करतार। आज मिहिराज अपने तन को कसौटी की जो कसनी पर जो कसे जा रहे कसे जा रहे, ये कसौटी क्या कम थी इससे पहले जो कसी? इससे पहले Satguru ने 40 साल जो कसौटी पर अपने को कसा, वो क्या कम था? आज 400 साल से वाणी उतरने के बाद भी हमारी आंख नहीं खुल रही है, तो धिक्कार है इस जीव को। ये अभी तक दूसरी बार सुनने के, सुनने के लिए भी आपको पाप है। समझ में आ रहा है मेरी बात? वास्तव में हमको, हमारा जीव को धिक्कार है, बार बार सुनने से क्या फायदा जो हम प्रैक्टिकल ना चले तो इस पर। बस सुंदर सा जी चलो इस राह पर, जितना भी हो पाए बस चलने का कल से शुरू कर दो कि धामधनी ने क्या बताया। मिहराज की बात नहीं है, मेरे को कहनी पड़ रही है, उसने तो चल के दिखा दिया। यहां क्या बताया कि बस मेरे को धर्म चाहिए, धर्म पत्नी नहीं। अभी मैं यह भी नहीं कह रही हूं कि आप धर्म पत्नी को छोड़ दो या धर्म पति को छोड़ दो, मैं ये कह रही हूं कि धर्म को निभाते निभाते सत्य पर तो चलो, सही राह पर तो चलो, चुगली और निंदा की बात तो सिर्फ छोड़ दो, बस सुंदर साथ को अरस परस प्रेम तो कर लो, हमारा मूल निस्बत का नाता तो निभा लो। ये थोड़ी परम धाम में मिलने वाला है, जो यहां मिला है मौका अवसर, वहां जाके हम बोलेंगे कि धनी और एक पक्ष में हम जाए और वहां सुख ले ले तो क्या मिलेगा? परम धाम के तो और सागर में हम डूब जाएंगे। धामधनी ने मेहर सागर में बताया ने, जो मेहर ठाडी रहे तो मेहरे मापी जाए, वहां तो मेहर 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 ही मेहर है, मेहर में डूब जाएंगे। सुंदर साथ जी, धामधनी के इतने अनंत गुण है, अनंत सुख है, अनंत प्रेम है, अपार मेहर है। वहां डूबे थे इसलिए तो साहेबी का पता ही नहीं लगा। यहाँ धामधनी ने वो साहेबी से अलग करके किनारे पर आज धामधनी खेल को सिर्फ दष्टा रूप में दिखा रहे, तो दिख भी लो और सुख भी ले लो, इत भी धन धन और उत भी धन धन। सुंदर साथ जी यहां बोल दिया कि मेरे को धर्म पत्नी नहीं चाहिए, तो मिहराज आपको घर पे नहीं जाना है। मिहराज ने पक्का निर्णय ले लिया, मैं नहीं जाऊंगा।
लेकिन फूलबाई को पता लगा कि मेरे धर्मपति घर पे नहीं आएगा, तो उसके वियोग में उसने खाना पीना छोड़ दिया छह माह तक। है हमारे अंदर ताकत, हमने दो दिन उपवास तो रह लिए त्रिज चौथ के। सुंदर साजी दुख की बात है, मेरे को कहने की इच्छा नहीं हो रही लेकिन कहना पड़ता है। त्रिज चौथ दोपहर को इतनी सूखी भाजी खा ली, आलू की वेफल वो सब तली हुई खा ली, सीरा भी खा लिया, दो टाइम मंदिर पे जाके आए, वीरों के प्रकरण गा लिए, पूरा हो गया क्या हमारा नाता पूरा हो गया? क्या किया? दो दिन सफेद कपड़े पहन लिए। कैसे रोना चाहिए, उसके प्रति कैसे वियोग करना चाहिए? सिर्फ हमारे जीवन में त्रिचौथ उपवास रहना चाहिए क्या? हमारे जीवन में त्रिचौथी सिर्फ हमारी जुदागी है क्या? चार सौ साल हो गए अभी हमने धनी का मुख नहीं देखा है। वो इंद्रावती ने सिर पटका है धामधनी के चरणों में। अभी आएगा हफ्ते में, अभी मैं लूंगी। सिर्फ तीज चौथ हमारे लिए दो दिन की नहीं होनी चाहिए। जब तक ये मुखारविंद में धामधनी सामने ना आए ने, तब तक हमारे लिए रोज ही वियोग होना चाहिए, रोज ही दुख होना चाहिए। बस धामधनी बहुत हो गया इस खेल में। बोलिए श्री Prannath. तो प्राणदास सुंदर सा जी आगे धामधनी ने बताया कि धनी की पल पल की जुदागी आपके लिए, आपके लिए कष्टकारी होनी चाहिए, दुख होनी चाहिए, क्योंकि संसार परिवार के रिश्ते भी हमारे लिए एक पल की जुदागी सहन नहीं हो पाती। तो विचार कीजिए कि आत्म की जुदागी धनी से कैसे सहन हो रही है, आत्म के साथ जो धनी की जुदागी वो कैसे सहन हो रही है। और धाम धनी यहाँ आगे बताया कि छह महीने के छह महीने तक फूलबाई ने भोजन नहीं लिया। फिर एक वादा किया था, कॉल किया कि हे बिहारी जी महाराज, ये धामधनी, जब मारा मेरा अंतिम ये शरीर छूटे ने, तब मेरी जब अंतिम यात्रा निकल जाए, वहां अंतिम विधि भी हो जाए, उसके बाद जब मेरी राख बन जाए तो राख पर मेरे यहाँ के जो धर्मपति मिहिराज है उसके दाहिने मतलब जमणे दाहिने चरण कमल के अंगूठे को स्पर्श कराना, तो मेरे अंदर जो बैठी हुई अमलावती की आत्म बस यही चाहती है कि मैं वो धामधनी उसके दिल में बैठे हैं ना, किसके दिल में? मिहिराज के दिल में। तो उसके अंदर मेरी अंदर की अमलावती की आत्म प्रविष्ट हो जाए, बस मेरे को इतनी चाहना इस संसार में। देखो इतना सिर्फ मिहिराज ने नहीं सुन सोचा, इस तरफ वाल क्या फुलबाई ने भी सोच लिया।
कि नहीं, मेरे को भी अंतिम यही इच्छा है कि बस मेरी आत्मा उसके अंदर प्रविष्ट हो जाए। तो यहां सुंदर साथ जी छह महीने के बाद फूलबाई ने तन छोड़ दिया विरह में, मिहिराज के विरह में, धामधनी के विरह में। फिर मिहिराज वहां जाते हैं अपने जम दाहिने पग पैर के जो अंगूठे चरण कमल के हैं वो वहां टच करते अटकते हैं, उसके अंदर अमलावती की आत्म प्रविष्ट हो जाती है। ये किस्सा धामधनी ने बीच में रख दिया। और कोई कोई वित्तकारों ने तो ऐसा लिखा, मैं सब वित्तकारों का इसमें लल्लू जी भट्ट और वित्तकार ने भी लिखा है कि किसी ने बोला कि फूलबाई का धाम गमन 1708 में हुआ, किसी ने बोला कि फूलबाई का धाम गमन 1720 में हुआ, लेकिन दोनों बात वहां सत्य सिद्ध नहीं होती। इसलिए सुंदर साथ जी कि 1708 में तो मिहिराज अरब से आए, तभी तो फूलबाई का अंतर्ध्यान लीला का कोई समय भी सोचने का भी प्रश्न नहीं उठता। और 1720 में जाम सत्ता की वजीरगिरी का काम संभालेंगे, तब तो कर वसूलने में एक एक सुंदर साथ को सहयोगी बनने में वहां लग जाएंगे 1720 में, तो तभी भी शक्य नहीं है। तो 1713 में ही फूलबाई का त्याग मानना पड़ेगा, क्योंकि 1713 में कौन आया? आसो महीने में, फिर तेरह की साल, साल प्रारंभ हो जाएगी ना, आसो महीना पूरा होगा तभी। तो 1712 में जब बिहारी जी गद्दी पर, अंतिम में जब बिहारी जी को गद्दी पर बैठाया, तो तेरह में यह घटना घटी होगी। ये धामधनी ने आपको बीच में एक किस्सा रख दिया और आगे बताया कि धर्म की जागनी का कार्य आगे किसने बढ़ाया। तो यहाँ एक कुरान का और प्रमाण दिया कि यहिया ने ज्यादा किया दिन को। ये भी एक कतेब का प्रमाण है कि यहिया ने ज्यादा किया दिन को। यहिया एक पैगंबर हो गए, उसके पुत्र जिकरिया भी एक पैगंबर हुए, तो जिकरिया के पुत्र यहिया थे, जिकरिया के पुत्र यहिया थे। तो जिकरिया मतलब कौन? Satguru धनी श्री देवचंद्र जी। और यहिया कौन? श्री प्राण नाथ जी। तो जिकरिया के पुत्र कौन? श्री मिहिराज। पुत्र कौन बनेंगे? Prannath जी पुत्र नहीं बनेंगे। परमात्मा कभी भी किसी के पुत्र नहीं बनते। तो मिहिराज किसके पुत्र हुए? मैं बताऊं, नजरी पुत्र और नस्ली पुत्र, नाद पुत्र और बिंदु पुत्र। तो नाद पुत्र कौन? मिहिराज। फिर भूल गए। पुत्र कौन बनेगा? जो तन है वो पुत्र बनेगा ना। Prannath कभी भी पुत्र किसी का, अक्षरातीत कभी भी किसी का पुत्र नहीं बनता। इसलिए मैं एक एक बातों का स्पष्टीकरण कर रही हूं।
तो नाद पुत्र बिंदु पुत्र, बिंदु पुत्र कौन? बिहारी जी। ऐसे यहाँ भी बताया कि जो धार्मिक वारिसदार कौन बनेगा? यहिया जो जिकरिया के पुत्र मिहिराज बनेगा। तो धार्मिक क्षेत्र की जवाबदारी सिर पर जागनी का उत्तरदायित्व और जागनी को आगे आने वाले समय में भविष्य में ये मिहिराज आप आगे बढ़ाना, ये पहले से कते परंपरा में प्रमाण दिया गया था सुंदर साथ जी। तो और आगे श्री जी जो जिसके अंदर विराजमान मिहिराज के अंदर वो उसने क्या सोचा कि चलो Satguru महाराज ने मेरे सिर पर जागणी का उत्तरदायित्व दिया है तो काम में आगे बढ़ाऊं। तो यहाँ चर्चा चितवनी सब बंद हो गई थी ने, तो यहाँ मिहिराज चर्चा और चितवनी भी कराने लगे। और जो बिहार जी महाराज की चर्चा तो प्रारंभ हुई, मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले कि उसमें किसी सुंदर साथ की रुचि नहीं थी। यहाँ श्री जी क्या कर रहे हैं, वो चर्चा में सब सुंदर साथ का मन को परमधाम माया की माया की ओर से हटा के परमधाम की ओर लगा रहे हैं और राज दरबार की नौकरी भी कर रहे हैं सुंदर साथ जी। तो दोनों जवाबदारी जब सिर पर आई तो काम भी थोड़ा बढ़ गया ने, तो जल्दी से उठना पड़ता है। या लालदास जी महाराज ने महामती के शब्दों में लिखा कि एक पहर रात्रि बाकी रहती थी तभी कौन उठ जाते थे? मिहिराज उठ जाते थे। और क्या करते थे? तो बोलते थे कि भाई पहले उठ के वो सोच क्रिया के आदि से परिवार के और आगे वो कहाँ जाते थे? बिहार जी महाराज धामधनी का प्रणाम करते थे, सुंदर साथ का भी प्रणाम करते थे, दर्शन करते थे। वहां से आते फिर रात दरबार में जाते, फिर रात दरबार से साढ़े चार बजे वापस लौटते, फिर चर्चा करते, चर्चा करने के बाद चितवनी कराते साढ़े चार बजे। चर्चा तो बिहार जी महाराज करते, चर्चा की अर्चा मिहिराज करते और चितवनी भी कराते थे सुंदर शाह जी। चितवनी में हम एक बात यहाँ थोड़ा अटक जाए कि उस टाइम पे अभी वाणी उतरी नहीं है ना सुंदर शाह जी, तो मिहिराज ने क्या सोचा? मिहिराज मतलब इंद्रावती की आत्म ने सोचा कि हम सब आत्माएं परमधाम से आई है, एक खेल तो रंचक मात्र भी नहीं है, खेल का कोई अस्तित्व नहीं है, ऐसे नारायण के स्वप्न से बना हुआ है। अक्षर के मन के स्वप्न के स्वरूप नारायण है और नारायण के स्वप्न में ये सब खेल के जीव बन गए हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश या तमाम जीव। तो ये खेल तो रंचक मात्र नहीं है, हमारा अस्तित्व, हमारा तो मूल घर परम धाम है, हमारा मूल ठिकाना मूल मिलावे में है, हमारा मूल तन मूल मिलावे में बैठा है। इतना भी नहीं, और भी मिहराज के अंदर बैठी हुई इंद्रावती ने सोचा कि हमारे धनी तो हमारे प्राण से भी नजीक है, नजदीक है, सेहरक से भी, प्राण नली से भी नजदीक है। तो मैं ये सुंदर साथ की यहाँ सेवा करके और आगे ये सुंदर साथ को यहाँ रिझा के यहाँ मैं क्यों सुख न ले लूं? तो यहाँ चितवनी धाम की कराते थे, चर्चा की अर्चा भी करते थे। तो सुंदर साथ जी आज मेरे को एक बात आपके सामने रखनी है कि अभी वाणी भी नहीं उतरी है तो भी देखो कि यहाँ चितवनी तभी भी करा रहे हैं। चितवनी कोई आजकल के शब्द नहीं है। अंतिम में तो 1748 के बाद वाणी उतरने के बाद 1751 के बीच में 3 साल अंतिम लीला हुई मिहराज की शरीर की ये सुंदर साथ जी। इसके बीच में 3 साल चितवनी की तो बहुत जोर शोर से चला, लेकिन तभी भी वाणी उतरने से पहले भी तो मेरे को आज आप, आपके सामने एक बात रखनी है कि सुंदर साथ जी हम जितनी भी वाणी पढ़ ले, जितनी भी सेवा पूजा कर ले, जितनी भी माला परिक्रमा या पुरियों में प्र-, प्रणाम करके आए, जब तक हम चितवनी नहीं करेंगे तो हम परम धाम का अखंड सुख, अखंड शोभा, सौंदर्य हम नहीं देख पाएंगे। और भी कहूँ सुंदर साथ जी कि चितवनी जो हम नहीं करेंगे तो हमारी जो असल जागनी, वास्तविक जागनी है, वो ऐसे बाह्य इंद्रियों के माध्यम से वो नहीं पाएगी। और तीसरी बात मैं सुंदर साथ जी आपके सामने मैं बार बार आह्वान कर रही हूँ रोज ही कि सुंदर साथ जी आज हमारे समाज में जो भागवत की ओर हमारे धनी की जो गरिमा आज वाणी उतरेगी नहीं, मैं महत्ता बताऊंगी कि आज हमारे समाज में जो वाणी की गरिमा, वाणी की जो महिमा है, उसको आज सुंदर साथ जी किनारे कर कर आज भागवत की बोलबाला, उसका प्रचार प्रसार हमारे लिए बहुत दुख की बात है। मैंने अभी बताया कि वाणी को पढ़ने के बाद, उसका चिंतन मनन के बाद जो हम ध्यान से नहीं देखेंगे धनी के स्वरूप, श्रृंगार, वस्त्र आभूषण या हमारे परातम को, तो हमारी जागनी वास्तविक होने वाली नहीं है। तो आज हमारी धनी के लिए कई ऋषि मुनियों आज वहां सुंदर साथ जी ध्यान समाधि कंदराओं में लगाई, ये वाणी के लिए। आज वाणी की महत्ता मैं आगे बताऊंगी। और इतना भी नहीं, Veda ओं ने मौन धारण कर लिया, उपनिषदों ने नेति नेति कर कर वो वापस लौट गए, किसी ने भी दिशा निर्देशन परमधाम की ओर नहीं किया। वो वाणी आज संसार के मुर्दे जीवों को उठाने के बाद अखंड करने के लिए आई है। वो वाणी को छोड़कर सुंदर साथ जी कभी भी भागवत की गुणगाथा, या क्योंकि मैं इसलिए बोल रही हूँ कि भागवत की भी मैंने गुणगान गाया, कभी तक गाया गाया ने कि जब तक ये वाणी नहीं उतरी थी तब तक तो उसका प्रचार प्रसार चलता रहा। देवचंद्र जी ने भी सुंदर साथ जी 14 साल सुनी, लेकिन तीसरे दर्शन के बाद वो गए नहीं है। तो यहाँ देखिए सुंदर साथ जी, तो आज ये गरिमा, ये महिमा को किनारे कर कर आज हम सुंदर साथ जी वाणी को भूलकर हमारे धनी की जो इज्जत, हमारे धनी का जो सम्मान, उसकी महिमा गरिमा इस संसार में क्या वो किसी को पता नहीं है। सुंदर साथ जी वो गरिमा को आज हम नीचे गिरा रहे हैं, वो इज्जत को हम नीचे गिरा कर और शास्त्रों की गुणगान गाए, ये हमारे लिए बहुत एक दुखदायक बात है। सुंदर साथ जी संसार को यह बताओ कि वाणी किस लिए आई, किसके माध्यम से आई, कौन आए तो ये वाणी उतारने की जरूरत पड़ी, न तो, तो अभी तक कभी भी वाणी संसार में आई नहीं थी, कोई कारण ही नहीं बना था, क्योंकि हम इस संसार में आए नहीं थे। हम आए तो ये वाणी आई, धामधनी ने इसलिए वाणी उतारी है। तो यहाँ आज देख लो, मिहिराज वाणी उतरने से पहले भी चितवनी की ओर सबको आगे बढ़ा रहे हैं और आगे क्या कर रहे हैं, वो चर्चा करे। चर्चा की अर्चा में अभी भी मैं बताया, और सुंदर साथ की सेवा करने की उसके दिल में एक बात उपजी कि मेरे को यह सुंदर साथ धाम के धनी ने ये सुंदर साथ को यहाँ भेजा है ये खेल में, तो मैं ये सुंदर साथ की क्यों सेवा न कर लूं, उसको मैं क्यों न रिझा लूं। मेरे को ये अवसर, ये मौका मेरे को बार बार धाम में मिलने वाला नहीं है। तो ये सेवा करने के लिए मैं एक राज दरबार में नौकरी के लिए मैं वहां भी पूछ परस करूं और वहां सुंदर साथ जी बिहार जी महाराज को पूछ के राज दरबार में नौकरी की, राजा के पास गए और वहां पूछ परस की, राजा ने नौकरी में भी रख लिया। और जो पैसे आए उस पैसे से क्या करना है, सुंदर साथ की सेवा। आज हम सोच रहे हैं कि भंडारा करने के लिए मिहिराज जा रहे थे, सुंदर साथ जी भंडारा नहीं करने के लिए जा रहे थे। जो भंडारा करने के लिए जाते तो, तो वो बिहारी जी महाराज को भी लागू होता ने, क्योंकि उसके भी पिताजी पढ़ते थे, शारीरिक नाते तो उसके भी पिताजी पढ़ते थे, भंडारा नहीं था। उसके दिल में एक जो एक भाव जगा कि मेरे साथ Satguru जाने के बाद सब नाता भूल गए, पूर्ण पहचान भूल गए, तो मैं उसको धाम की लीलों में, लीला में डुबोऊं, चितवनी में डुबोऊं, वो रस में डुबोऊं और चर्चा में भी डुबोऊं, जो भी व्रज की हो, रास की हो या धाम की हो, ऐसी बात अंदर उठने लगी। तो एक नौकरी भी स्वीकार की वहां के राजा के सचिव पद पर सुंदर शाह जी। और उसके बाद उसने सोचा कि जो पैसे उसमें से मेरे को मिलेगा उसमें से मैं घी या शक्कर या गुल जो भी खरीद कर, मेंदा ये खरीद कर मैं घर में जो राशन सब है वो चीजें एकत्रित करते जाऊंगा, और इतना भी नहीं वस्त्र और आभूषण भी खरीदूंगा, और क्या करूंगा, सुंदर साथ की सेवा करूंगा। तो इसमें एक प्रसंग बीच में आया कि यह तो गोविंद पटेल की एक भूत नगरी है। क्या है संसार? मैंने कल रखा था दूसरे प्रसंग के माध्यम से कि संसार एक काजल की कोठरी है, अंजन की एक कोठरी है। वहां जितना भी कपड़े संकोड़ कर जाएंगे तो भी आपका कपड़े के अंदर काला दाग तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो यहाँ मिहराज ने सोचा कि मैं सुंदर साथ की सेवा भी कर लूं, धाम धनी को भी रिझा लूं, सुंदर साथ को भी रिझा लूं, और क्या करूं, यहाँ चितवाणी चर्चा का भी सुख दूं और सब काम करूं और माया का भी संभालूं। दो काम होएगा? धामधनी स्वीकार नहीं करेंगे। उसने बोला कि माया में दो काम नहीं, हाँ होता है, लेकिन ये एकनिष्ठ नहीं हो पाता है। तो यहाँ बताया धामधनी ने क्या बताया कि मिहिराज ने नौकरी भी स्वीकार की और एक कांजीबाई नामक सुंदर साथ को भी रख लिया और उसको बोला कि तुम सेवा में इतना कुशलता से, इतनी ध्यान से और कोई भी बात की चिंता करनी नहीं है, कुशलता से और अंदर से ध्यान से अपनी सेवा करना है। तो गोविंद पटेल की भूत नगरी क्या है, ये धामधनी ने बताया कि गोविंद पटेल नामक एक भूत प्रेत योनि में चला गया। एक जो गोविंद पटेल नाम का एक युवक था, जब अपनी ये तन छोड़ दिए तो उसके बाद उसकी जो आत्मा थी वो भूत प्रेत की योनि में चली गई। वो कैसी थी ये सब आप बार बार सुनते आ रहे हो तो मैं ज्यादा नहीं विस्तार करूंगी। वो ऐसी थी कि जैसे जैसे लोग यहां से तन छोड़ते जाते और वहां जाते थे तो गोविंद पटेल की नगरी में, ये कहाँ की बात है? इस संसार की बात है। यह संसार कैसा है? आकर्षण वाला है ने, आसक्ति वाला है ने, मोह उत्पन्न करने वाला है ने। जितनी जितनी चीजें हम बाजार में जाएंगे तो जितनी जितनी चीजें हम देखेंगे तो हमारे अंदर क्या होगा? मोह पैदा होगा ने, आकर्षण भी संसार की चीजों के प्रति होगा ने। तो वो तो तीन कंबल वाली बात है कि तीन साधु थे, तो एक कंबल, एक साधु क्या बोले कि देख के चले गए, एक ने थोड़ी इच्छा की फिर निकल पड़े, और तीसरे साधु ने क्या किया, खरीदने का मन अंदर हुआ। सुंदर साथ जी, ये गोविंद पटेल की ऐसी है संसार की नगरी है कि यहां से कोई छूट नहीं पाया है। ये मोह माया से या ब्रह्मा विष्णु महेश त्रिगुण या नारायण भी छूट नहीं पाए। जो भी यहाँ आए माया में फंस जाते, जो भी आए ऐसे जैसे गोविंद पटेल की नगरी में, भूत प्रेत की नगरी में सब फंस जाते थे, ऐसे हम भी कोल तो बड़े बड़े कर कर मूल मिलावे से आए कि धनी हम एक को छोड़कर अनेक को नहीं पूजेंगे, लेकिन आज वहां से आने के बाद हम भी गोविंद पटेल की नगरी में फंसकर कितने लोगों को, कितने आराध्य इष्ट को मानकर पूज लिया और कई बहुत काम कर लिए। सुंदर साथ जी, ये गोविंद पटेल की नगरी सबको भुलावे में डालने वाली है। जो भी जितना भी चतुर हो, वचिक्षीण हो, प्रवीण हो, तो भी ये भुलावे की नगरी में सब भूल, क्योंकि उसका आकर्षण ही ऐसा है। तो यहाँ धाम धनी ने यह बताया और आगे वो सब चीजें एकत्रित करने लगे और उसने बोला कि भाई बिहारी जी महाराज के भी वस्त्र, और आप देखो उसके प्रति क्या भाव है। भले मिहिराज को कष्ट दे रहे बिहारी जी, अभी कष्ट दिया ने, कितना युद्ध करेंगे? दो युद्ध तो हो गया सुंदर साथ जी, दो युद्ध तो हो गया। पहला वाला युद्ध क्या? अरब वाला, अरब से आए, प्रणाम नहीं स्वीकार किया, नौ साल की जुदागी के बाद मिलन हुआ। और दूसरा युद्ध क्या? फूलबाई का त्याग। और तीसरा युद्ध की ओर हम अभी जा रहे हैं सुंदर साथ जी, लेकिन चौथे युद्ध में वो थक गए या नहीं थक गए? तो हम किस किस कितने युद्ध कर रहे हैं अभी? हमारा क्या कितने नंबर का ये युद्ध चल रहा है? सुंदर साथ जी, हमारे कितने नंबर का ये युद्ध चल रहा है? पीछे वाले सुनाई पड़ा है क्या? पांचवा, छठा, सातवां या कितने नंबर का? सुंदर साथ जी, ऐसे तो तीसरा युद्ध चल रहा है, ब्रज रास और जागनी, लेकिन हमारे लिए ऐसा चौथा युद्ध है। क्यों चौथा युद्ध है? मिहिराज भी चौथे युद्ध में माया को छोड़कर चले जाएंगे ना दीव बंदर। हमारे लिए चौथा क्यों है? तीस तीन दिन तो तीन ब्रह्मांड में ब्रज रास और जागनी, तीन दिन तक तो क्या हुआ? तीसरे जो जागनी ब्रह्मांड में पांचवें दिन की जब लीला हुई मिहिराज के तन से, तभी तक तो सुंदर साथ जी सब जवाबदारी उस पर थी। आज छठे दिन में किस पर है? हमारे पर। तो चौथा युद्ध हम लड़ेंगे या मिहिराज लड़ेंगे? इंद्रावती की आत्म लड़ेंगे? कौन लड़ेंगे? तो चौथा युद्ध में थक जाना चाहिए क्या? अभी लड़ना ही है माया के साथ, क्या करना है? अभी नहीं थके क्या? सुंदर साजी दो युद्ध उसने लड़ लिए, दूसरा युद्ध भी फूलबाई का त्याग। और यहाँ बताया कि देखो तो भी हम उसके अंदर बिहारी जी के प्रति कितनी श्रद्धा, कितनी निष्ठा, कितना प्रेम भाव, क्योंकि धाम के धनी माना ने बिहारी जी महाराज को। हमको जो कोई ऐसा तिरस्कृत, ऐसा हमारे पर घटना घटाए तो हम उसके साथ बोले या मुंह मोड़कर चले जाए या कैसा व्यवहार करें, आप जवाब देंगे?
ये किसका घटनाक्रम है पहले तो यह सुन लो, हमारा है ना। और देखो उसके घर में क्या घटना घटी तो भी उसके प्रति का भाव कम हुआ नहीं हुआ ने सुंदर साथ जी, और भी अंदर बढ़ता जा रहा है, कम नहीं हुआ। और आगे धामधनी हमको बताएंगे सुंदर साथ जी के नागजी भाई उसके लिए अस्त्र शस्त्र भी हथियार भी तैयार करवाए, और जब सब चीजें एकत्रित हो गई तब चुलगी चुगली रात दरबार में कर दी ने, वहां चुगलखोर ने चुगली कर दी। तो वहां से सुंदर साथ जी जो आए उसके सिपाही और नजरबंद किसको कर लिया? मिहिराज और उसके भाई, बड़े भाई शामलिया भाई और उसके भाई उद्धव भाई, क्योंकि गोवर्धन भाई तो धाम चले गए और हरिवंश भाई कप्पई में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? कप्पई में रहते हैं। तो तीनों भाई को नजरबंद कर लिया। इतना ही नहीं, जो घी, मेंदा, गुल और जो चीज जो एकत्रित शक्कर जो एकत्रित किया था वो सब राज दरबार के अंदर चली गई, सब जब्त कर लिया और उस तीनों भाई को नजरबंद करके कारागृह में रख दिया। उसको वाणी में हब से कर कर लिखा है, क्या हब से कहकर वर्णित किया गया है सुंदर साथ जी। उसका भाव मैंने आपको जब रास का वर्णन हुआ तभी मैंने विस्तार से बताया है। हबसा इसको कहते हैं प्रबोधपुरी, जिसमें अक्षरातीत ने इंद्रावती को प्रबोध दिया। क्या? दिव्य परम धाम का, व्रज का, रास का और सब आत्माओं को जगाने का और अपना, अपनी आत्मा को वापस परम धाम ले जाने तक का जो प्रबोध हबसा में दिया, कारागृह में दिया, इसलिए उसको प्रबोधपुरी बोलते हैं। उसको बाइबल क्रिश्चियन की भाषा में सुंदर साथ जी उसको इंजील बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पुरानी इंजील भी बोलते हैं। ऐसे ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट दोनों है, उसमें आपको नहीं जाना है, मैंने विस्तार से बता दिया है। सुंदर साथ जी कैसे कैसे कुरान से कैसे कैसे आगे ये सब बातें हुई, तो उसके आगे हम जाए तो हबशा में तीनों भाई को नजरबंद कर लिया, उसकी संपत्ति भी जब्त कर ली। यहां वो चिंतन में डूब गए और सोच रहे मिहिराज के धनी, मैंने ऐसा तो क्या बुरा काम किया, मैं तो सुंदर साथ की सेवा में लगा था। इतना ही नहीं, मेरे को मैंने सोचा कि सुंदर साथ घर में जाते बेचारे साढ़े तीन से साढ़े पांच बजे, फिर घर में जाके रसोई बनानी, शाम का भोजन आदि गृहस्थी का संभालना, फिर शाम को चर्चा सुनने के लिए गुरुकुल में जाना, फिर सुबह को घर का काम करना, दोपहर तक फिर सब कुछ लप-, लिपटाना, फिर दोपहर को यहाँ साढ़े तीन बजे आना। तो मिहिराज ने यह सोचा सुंदर साथ जी कि सुंदर साथ को घर पे जाना पर यहां यह संभव। बोलिए श्री Prannath, किसकी बात रखी धामधनी ने? किसकी बात रखी सुंदर साथ जी? हमारी बात। मिहिराज ने उस टाइम पे क्या सोचा कि सुंदर साथ को बार बार घर में जाके सब कुछ संभालना पड़ता है, बेचारे फिर माया में जाके फिर फंस जाते हैं। तो जितनी देर, जितने घंटे चर्चा में रहना चाहिए वो चर्चा का सुख ले नहीं पा रहे। तो उसके दिल में इसलिए ये इच्छा जगी कि मैं सब सुंदर साथ को एकत्रित करके ऐसे बड़े सेवा करूं और बड़ा कार्यक्रम के। लेकिन धाम धनी की इच्छा ये नहीं थी, उसकी अंतःकरण की प्रेरणा अलग थी, उसने और शोभा देनी थी। क्या शोभा देनी थी उसको? इस ब्रह्मांड में सिर्फ मिहिराज को जो तभी भंडारा किया होगा Satguru महाराज के पीछे, तो सिर्फ कौन जानते? जामनगर के आसपास के इलाके कौन कौन, चाहे ठेबा लियो, अरसदपुर लियो, हरिपर लियो या आसपास के जो भी, कौन जानते इंद्रावती को? सिर्फ यहां भंडारा कर लेती तो उसको कितनी बड़ी शोभा मिलने वाली थी। प्राण नाथ की अक्षरा तीत की पूर्ण ब्रह्म परमात्मा इस ब्रह्मांड में जहर होने वाले थे। और यह भी नहीं, और धामधनी आगे बताएंगे वेदांत के किरंतनों में, और भी आगे बताएंगे। आवसी रे आवसी सबको एक ऐसी धनी अपना आगमी करते पुकार, ये सतवानी सबों की सत ठरी, तुम सब आए करो दीदार। सुनियो दुनिया आखिरी, जो भाग बड़े है तुम, सो कबू कानो ना सुनी, सो दीदार करो खसम। प्रगटे पूर्ण ब्रह्म सकल में, ब्रह्म सृष्टि सिरदार, जीव और ईश्वरी सब आए करो दीदार। तो वहां शोभा थोड़ी दे दे, पूरे ब्रह्मांड में शोभा मिलने वाली थी। इतना ही नहीं, निष्कलंक बुद्ध स्वरूप भी जाहिर चार संप्रदायों के सामने, दस नाम सन्यासी छह शास्त्रों वालों के सामने जाहिर होने वाले थे। इसलिए यहां यह कार्यक्रम सफल होने नहीं दिया। क्या धामधनी नहीं जानते थे? सब कुछ पता था, ऐसे थोड़ी उस पर संकट आने देते उसकी आत्म पर। क्यों आया, क्यों सफल होने नहीं दिया? तो यहां रुक जाती ना, वो कार्यक्रम ही करती रहती, भंडारा ही करती रहती। हमको भी यही मजा आ रहा है ना, इसलिए तो आगे बोलिए श्री। किसकी बात धामधनी बीच बीच में रख रहे हैं? हमारी, क्योंकि हमको भी ये मजा आता ने, कार्यक्रम रोते रहते, नृत्य, नाचना, कूदना, सांस्कृतिक कार्यक्रम। तो सुंदर साजी मैं रोज ही बोल रही हूं कि जब तक हमारे अंदर विरह पैदा नहीं होगा, ये दर्द नहीं आएगा, बार बार ये दर्द ले रही हूं, जब हमारे अंदर प्रेम नहीं प्रकट होगा तब तक धामधनी की पहचान पूर्ण नहीं होगी, पूर्ण नहीं होगी। तो हबसे में जब नजर बंद कर लिया तो वहां अपने विचार में डूब गए।
डूबने के बाद सुंदर सा जी छह मास चले गए। कितने? छह मास। और छह मास में अपना पूरा शरीर सूख गया, ऐसे हड्डियों का ढांचा बन गया शरीर, रक्त मांस सब सूख गए। और छह मास के बाद जब सदगुरु पहले देवचंद्र जी के रूप में दर्शन देंगे, लेकिन छह मास तक विचार ही विचार, विचार ही विचार, ये विचार करते करते जब अंदर वीर पराकाष्ठा पर पहुंचा। ये बात मैंने इसलिए दोहराई कि सुंदर शाह जी देखो, इंद्रावती को ऐसे सरल तरीके से ही धनी प्राप्त नहीं हुए। क्या बताओ, कोई से नाचने कूदने से मिला? कैसे मिला धनी? ऐसे तो इंद्रावती सदगुरु के पीछे चर्चा सुन रही थी, जा रही थी, ऐसे बहुत कुछ किया, लेकिन मिला? पूर्ण पहचान नहीं हुई। मैंने बोला ना, जागनी तो होगी, लेकिन वास्तविक जागनी नहीं मानी जाएगी, पूर्ण पहचान नहीं होगी। देखो वीर में तड़पाया, वो विरह धाम धनी ने पूरा प्रकाश में लिखा है, पूरी खटरुति में लिखा है। सुंदर साथ जी, जो सदगुरु थे वो स्वयं आए धाम धनी के रूप में, लेकिन मैं पहचान नहीं पाई। ये भी रखी हम दो चौपाइया सुंदर साथ जी, क्योंकि ज्यादा समय नहीं है और आगे भी बढ़ना है, तो हम गाए सुंदर साथ जी चौपाई। एक चौपाई में ऐसे ही बोल लूं, फिर हम दो चौपाई गाएंगे। विरह ना देवे बैठने, उठने भी ना देवे, लोट पोट भी ना करे, हुक हुक श्वास ले। सुंदर साथ जी, जब हमारे अंदर विरह आएगा तभी शांति से कहीं चैन से बैठने नहीं देगा। तुम्हारी हमारी अंदर की जो स्थिति है ना, ऐसे पराकाष्ठा पर पहुंच जाएगी जैसे इंद्रावती की हालत हुई। अभी तो हम चैन से बैठ रहे हैं सुंदर साथ जी, ऐसे हाल में धनी मिलने वाले नहीं है। किस पराकाष्ठा पर पहुंचना है? विरह ना देवे, बैठने उठने भी ना दे, और क्या बोला, लोट पोट भी ना करे। चलो कोई हालत में एक बार छोड़ दे तो वही हालत में हम बैठ लेने, लेकिन वो भी नहीं, वहां भी चैन नहीं, फिर उठ जाए वहां भी चैन नहीं। फिर बोला कि हुक हुक श्वास ले। अंदर से कैसे श्वास ले रही है इंद्रावती? सुंदर साथ जी, मैंने बोला ना, धनी को पा-, पाना कोई सरल, ऐसे धनी कोई कठिन भी नहीं है पाने के लिए, लेकिन हमारी राह कैसी होनी चाहिए? चाहिए विरह और प्रेम की। बार बार ये शब्दों को याद करो, विरह और प्रेम की। यहाँ धाम धनी ने बताया, जब आंसू की तब श्वास भी छोड़ियो संग, जब आंसू की अंग थे तब श्वास भी छोड़ियो संग, तब तुम पर्दा टाल के आवेश दियो मोहे अपनो अंग। सनमंद है मूल को मैं तो पाँव पल न जाए। अब छल बल मोहे क्या करे, अब छल बल मोहे क्या करे, मोह आदत दियो उड़ाए। सनमंद है मूल को मैं तो पाँव पर, मैं तो अपना दे रही पर तुम ही राख्यो जीव। बल दे आप करी कारज अपनी पीयू। सनमंद है मूल को मैं तो पाँव पल, तुम आए सब आइया, दुख गया सब दूर। तुम आए इया, दुख गया सब दूर। महामती कहे सुख क्यों कहो जो उदिया मूल अंकुर। सनमा ते मूल को मैं तो पाँव पल छोड़ियो न जाए। सुंदर साथ जी, अभी तो हमने तीन चौपाइयों में ये भाव रखा। क्या बोला? जब आंसू के अंग थे तब श्वास भी छोड़ियो संग। क्या कर दिया इंद्रावती ने छह मास के बाद? एक बार आह भी अंदर से जीव भी निकल गया, पराकाष्ठा आ गई विरह की। विरह की व्याख्या नहीं होती सुंदर साजी संसार में, जैसे प्रेम की भी व्याख्या नहीं होती, ऐसे विरह की संसार में व्याख्या नहीं होती। धनी के मिलन की जो तड़प पराकाष्ठा पर पहुंचती ने सुंदर सा जी, उसको विरह बोलते हैं। व्याख्या होती नहीं, लेकिन की धनी के मिलन की तड़प जब हमारे अंदर पराकाष्ठा पर पहुंचती, उसको बोलते विरह।
और उसके बिना एक पल रिया न जाए, उसको विरह तामस बोलते हैं। जैसे तामसिया सखली, सखिया निकली ने, यही पल में निकल गई थी ठोकर लगाकर। तामसिया मतलब कोई अहंकार क्रोध वाली नहीं। यहां और भी बताया कि आंसू की अंग थे श्वास भी छोड़िए तब तुम पर्दा, तभी पर्दा दूर किया और Satguru के रूप में तभी उस इंद्रावती ने बोला, धामधनी ने किन तन में प्रकरण रखा, मेरे धनी धाम के दुल्हा, मेरे धनी धाम। सुंदर साथ जी, जब Satguru ने वहां सिर्फ कौन देख रहा है, उद्धव ठाकुर और श्यामलिया जी नहीं देख रहे, सिर्फ कौन देख रहे? मिहराज के अंदर बैठी हुई इंद्रावती की आत्म दिख रही है। जब Satguru दिखाई दिए, पहले तो देवचंद्र जी के रूप में दिखाई दिए, तब अंदर से विचार आया कि अरे मैं जिसको अभी तक गुरु या Satguru के रूप में मानती रही, वही शाह, शाह मतलब अक्षरातीत जिसको सिंधी में बोला, वही शाह पीयू मेरे घर आए, मैं पहचान ना कर सकी। वही शाह वही पीयू मेरे घर आए, बार बार पुकार की। तो आज हमारे धनी 400 साल से नहीं पुकार कर रहे क्या? वही शाह मेरे घर पे कितनी बार आ चुके, आज घर घर पे ये शाह आ गए। शाह मतलब अक्षरातीत, हमारे घर घर पे आ गए। तभी तो एक ही जगह स्वरूप शायद है, आज घर घर पे आ गए ने धामधनी, आज एक ही घर में ऐसा नहीं है। तभी बोला कि वो शाह मेरे घर में आए, मैं पहचान ना सकी और पुकार पुकार कर चले गए। कितना रो रो के प्रकाश में इतना विरह किया इंद्रावती जी ने। उस वो बोल रही है कि धनी मेरे घर आए, आपने व्रज के बारे में, रास के बारे में कितनी बातें की, रो रो के बातें की, झुक झुक के बातें की, खंडनी कर कर के बातें की, ऐसे तो भी मैं आपका वचन मानी। किसकी बात कर रहे सुंदर साथ जी? हमारी बात। किसकी बात है? हमारी बात। और आगे बोला कि धामधनी तुम Satguru अभी तो मेरे को यहाँ ऐसे पूर्ण रूप से तो मिले, लेकिन कैसे नूरी तन में, अभी साक्षात जो पंच महाभूत के तन के रूप में तो नहीं रहे ने, जब भी थे। किसकी बात है? गहराई से सुनना।
जब थे तभी मैं पहचान नहीं पाई, जो तभी मैं पहचान लिया होता ने तो मैं कैसे रिझा लेती, कैसा सुख लेती। आज वो तन तो नूरी है मेरे सामने, मैं नूरी तन को टच करने के लिए या स्पर्श करने के लिए जाती हूं तो अदृश्य हो जाते। मैं कैसे रिझाऊं उस तन को? समझ में आ रहा है? मेरे धनी मेरे सामने आए, आज मैं लो हमको अवसर मिला, आज हम नहीं रिझा ले, आज वो सुख न ले ले, दस दिन के बाद कोई कहेगा हमको ये सुख, ये मौका बार बार मिलने वाला है क्या? वो इंद्रावती को शिखा बंदी सुंदर साथ को कि मेरे सदगुरु मेरे घर पे आए, हे सदगुरु मेरे को भागवत और उसमें जो कबीर और जाति के जो वचन है वो खोल खोल कर मेरे को कौन बताएंगे। अभी दर्द कर रही है क्योंकि सदगुरु सामने नहीं है। जब सामने थे तो पहचान नहीं पाए। बोले कि ब्रजरास की बात कौन कहेंगे। इतना ही नहीं, और आगे बोल रहे कि धाम धनी बस प्रत्यक्ष आ जाओ, मेरे को रिझाना है आपको, अभी मैं क्या करूं। आप मेरे सामने से चले गए, रो रो के चले गए, झुक झुक के चले गए, मैंने आपकी एक मानी नहीं, मैं सिर्फ गुरु सदगुरु के रूप में ही मानती रही। ऐसा हमारे पर भी बीता रहा है सुंदर साजी, घटित होता रहा है, लेकिन हम भी आज हमको समय मिला जो धामधनी की पूर्ण रूप से पहचान नहीं कर लेंगे तो कोई अवतार या कोई स्वरूप या कोई वाणी अभी दोबारा आने वाली नहीं है। सुंदर साजी, कोई अवतार अभी आएगा नहीं, कोई वाणी भी धर्म ग्रंथ अभी अंतिम में आने वाला नहीं है। स्वयं अक्षरातीत आए हैं इस संसार में हमको लेने के लिए। या इंद्रावती बोले कि सतगुरु जब देखे थे उसके बाद श्यामा जी दिखाई पड़ी, उसके बाद उसके अंदर जुगल स्वरूप दिखाई दिए हबसे के अंदर, कारागृह के अंदर। फिर उसके अंदर जब दिखाई दिया ना सुंदर शाह जी, तो वो स्वरूप था तो अंदर, कहीं से नहीं आया। चौथे दिन में किसके अंदर बैठा था? सुंदरबाई श्यामा जी के अंदर। वो स्वरूप एक बार अंदर से बाहर निकल कर दर्शन दिया, ऊपर परमधाम से आते जाते नहीं। समझ में आया? परमधाम गए, फिर आए, फिर दर्शन दिए, फिर परमधाम जाए, या कहीं पुरियों में चले जाए या आश्रम मंदिरों में चले जाए, ऐसा नहीं है। धामधनी कहाँ बैठे हैं? हमारे गुह्य रूप से, बातूनी रूप से हमारे धाम दिल में है, लेकिन हमारे ऊपर माया के पर्दे या फरामोशी के जो आवरण है इसलिए दिखाई नहीं दे रहे। परमधाम से आते जाते नहीं थे। सिपाही के रस रण में वेश में जब दर्शन दिया ना, सिपाही वेश में रण में, तो तभी भी उसके अंदर तो बैठा था, ऊपर से थोड़ी आया है।
तो यहाँ भी अंदर से बाहर निकलकर प्रत्यक्ष साक्षात दर्शन दिया, फिर अंदर बैठ गया। अंदर बैठा तो जैसे स्वरूप अंदर बैठा, इंद्रावती ध्यान में डूब गई। शामलिया भाई और सुंदर जी जो उद्धव ठाकुर है उसको पता नहीं है, और अंदर से क्या दिखाई देने लगा? योग माया ब्रह्मांड। बोलो श्री Prannath. फिर योग माया ब्रह्मांड सिर्फ नहीं दिखाई दिया, अंदर स्वयं धामधनी बैठ गए तो वाणी का अवतरण शुरू हो गया। किस नंबर के प्रकरण से? छठे नंबर के। અખંડ સ્વરૂપની અસ્થિર આકારે શોભા કહું ગણવે કરીને સ્નેહ જોઈ જોઈ વચન આણું કઈ ઊંચા પણ ન આવે વાણી માહે તેહ। ऐसे वाणी उत्तर पहले श्यामा जी का श्रृंगार, फिर राज्य का सुंदर साथ का, ऐसे फिर रामते, ऐसे रास की रामते उतरती गई उतरती गई। लेकिन उत्तम बाई जो उद्धव ठाकुर के अंदर थी, उत्तम बाई थी ना परमधाम की वासना, तो उसको पता नहीं था। फिर शामल्या भाई को भी पता लगा, भाई उद्धव ठाकुर को भी पता लगा कि मिहराज के अंदर अवलौकिक वासना, क्योंकि उसके अंदर तो गुणवंती बाई की वासना थी, उसने तो पहचान लिया कि कोई अवलौकिक शक्ति अंदर बैठी है। और देखो आज प्रकाश पूरा कारागृह में हो रहा है, पूरा हबसे में हो रहा है। वो प्रकाश को कौन देख ला, ले, लेता है सुंदर साजी? रानियां देख लेती, आगे आएगा वो प्रसंग। रानियां देख लेती दरवाजे के छिद्र से। तो यहाँ सामल्य भाई को कुछ ईमान आया। पहले कैसे आते? काले पत्थर उते जो दिग हुए, प्रकाश ग्रंथ में लिखा काले पत्थर उते जो दिग हुए। तो कठोर दिल वाले शामलिया भाई एक दिन तो चुगली कर रहे थे, आज वो भी झुक गए, गिर गए। उसके अंदर पहचान हुई कि मेरे कोई मिहिराज लौकिक भाई नहीं है, अलौकिक नाते से उसके अंदर परमधाम की इंद्रावती की आत्मा के साथ जुगल स्वरूपी विराजमान हो गए। ऐसे वाणी उतरती गई। पहले क्या उतरा सुंदर साथ जी? रास। मैंने बताया अभी के रामत को, रामतों के बाद अंतर ध्यान लीला, फिर धामधनी प्रकट हुए, फिर जिलना भोग और फिर परमधाम चले। तो वहां तक रास की रामते 907 चौपाई में उतरी। तो रास को इंजिल भी कहा गया। और सुंदर साथ जी जम अंजील, जम्बूर, तौरेत और कुरान। ऐसे दूसरे नंबर पे प्रकाश उतरा, उसको कते परंपरा में जम्बूर कहा गया। तीसरे पर वीरो अंदर प्रकट करने वाली पराकाष्ठा का एक प्रखटरुति भी उतरी। चौथे नंबर पे तौरेत, जिसको कते परंपरा में तौरेत कहा गया, वो कलश ग्रंथ की दो चौपाइयां सिर्फ दो चौपाइया रास, प्रकाश, खटुती और कलश की सिर्फ दो चौपाइया का बीज मात्र हबशे में कारागृह में वहां उतरा जामनगर नवा नगर में प्रबोधपुरी में। उसके बाद कलश कहाँ पूर्ण हुआ? सूरत में पूर्ण हुआ। और उसके बाद प्रकाश हिंदुस्तानी और कलश हिंदुस्तानी आएगा ना, तो वो अनूप शहर में जब हम जाएंगे ना अनूप शहर में, वहां वो दोनों हिंदी में अवतरण हो गए। उसके बाद किरंतन, किरंतन जामनगर से लेकर पद्मावतीपुरी तक सुंदर साथ जी उतरे। यहाँ मैं एक बात बीच में रख दूं, क्योंकि बीच में इसलिए नहीं ली कि किरंतन जो पुराना किरंतन है और आखिरी किरंतन है, पुराना किरंतन है किरंतन ग्रंथ के, किरंतन ग्रंथ एक लघु ग्रंथ है, उसके अंदर 125वें नंबर से प्रकरण से लेकर 132 तक का, 133वां नंबर का प्रकरण अंतिम वाला कल हमने देखा उतर गया। कब? अरब जाते थे तभी नाव में 133 नंबर का प्रकरण उतर गया। तो 125वां नंबर का प्रकरण है वो रुथा का निगमोरे, वहां से लेकर 132 तक का जो प्रकरण है सुंदर साथ जी, वो पुराना किरंतन है। वो 1712 में जब इंद्रावती के अंदर सदगुरु के अंदर जो आवेश शक्ति विराजमान थी वो बैठ गई, लेकिन इंद्रावती को पूर्ण पहचान नहीं हुई है सुंदर साथ जी। वो चर्चा तो करने लगी लेकिन अभी पूर्ण पहचान नहीं हुई है कि यही स्वयं धाम के धनी अभी हबसा में हुई ना कि यही मेरे सत गुरु थे, अभी बोला ना। लेकिन सत्तर सौ बार के पंद्रह के बीच में, सत्तर सौ बार और पंद्रह के बीच में जो पुराना किरंतन उतरे, कुछ कुछ अंश क्या क्या 125 से 132 तक का, लेकिन इंद्रावती को पहचान नहीं थी। सुंदर साथ के सामने जब चर्चा करते थे इंद्रावती, तो सुंदर साथ बैठे बैठे जब सुनते थे ना, तो उसको पता लगा, क्या पता लगा सुंदर साथ जी कि अरे ये तो सदगुरु तभी चर्चा करते थे, धनी श्री देवचंद्र जी, वो ये चर्चा तो मिहिराज कर रहे, उसके अंदर कोई भेद है ही नहीं, सेम है, इतना ही विरह लेकर, इतना ही दर्द लेकर, इतना ही भाव प्रकट कर, ये तो ये तो यही चौपाई रास वाली के तेहज वाणी ने तेहज ताल चर्चा, तेहज वाणी ने तेहज चर्चा प्रेम तणी रसाल, तेज वाणी ने तेज चर्चा प्रेम तणी रसाल। उसको ऐसा लगा कि पहले सतगुरु चर्चा करते, वो सतगुरु कहीं गए नहीं है, वो तो मिहिराज के अंदर बैठकर चर्चा कर रही है, पहचान तभी हुई। और इंद्रावती को पूर्ण पहचान कब हुई?
अब सामे जब Satguru ने दर्शन दिया ने तभी हुई। और आगे सुंदर साथ जी किरंतन पुराना वहां उतरा आखिरी 1748 के बाद इक्यावन के बीच में 89 से लेकर 92 के बीच का जो प्रकरण है, चलो चलो रे साथ जी अपन जइए धाम, सैया अब धाम चले, सैया अब धाम चलत है, जो ऐसा जो प्रकरण है सुंदर साथ जी सब प्रकरण ये आखिरी किरंतन है। और बीच बीच का जो किरंतन है वो जहां जहां जिस स्थान पे जिस जिस शहर में गए वहां जो जैसे जैसे व्यक्ति और सुंदर साथ मिले और आत्मा को पहचान कर ये किरंतन उतरते गए पन्ना तक। और किरंतन के बाद खुलासा और मार्फत सागर की जो सब वाणी है सुंदर साथ जी वो कथे परंपरा की रामनगर से शुरू तो हो गई, लेकिन वितक साहिब में ऐसा बताया कि वो सब पन्ना में कथे परंपरा की वाणी उतरी, वो सनंत अनुच्छेद में उतर गई थी। लेकिन मार्फत सागर, खुलासा और क्यामत, क्यामत में छोटा क्यामत नामा पन्ना में उतरा, बड़ा में क्यामत नामा चित्रकूट में 1743 में वसंत सुर्खी जब उसको लेकर जाते हैं तभी 1743 में बड़ा क्यामत नामा छत्रसाल की छाप है उसके नाम पर उतरता है। तो सुंदर साथ जी खुलासा के बाद खिलवत, परिक्रमा, सागर, श्रृंगार, सिंधी और मार्फत सागर, ये सब वाणी रामनगर से शुरू तो हो गई थी, लेकिन उतरी का सब दस हजार से ज्यादा से ज्यादा चौपाई कहाँ उतरी? पन्ना में उतरी। और जो अंतिम की चौपाई में बताया कि सातों स्वरूप श्री राज के प्रणामी ने, तो सात स्वरूप श्री राज का क्या, तो आज हम मान्यता के आधार पर परंपरा में समझते आ रहे कि सातों स्वरूप में कोई खुलासा, खिलवत, परिक्रमा, सागर, श्रृंगार, सिंधी, मार्फत सागर को लेते हैं और क्यामत तक को साथ लेते हैं। कोई सात स्वरूप में सात परिक्रमा परम धाम की जो है उस आधार पर लेते हैं। लेकिन सुंदर साथ जी यहाँ सात स्वरूप की बात की गई है, जो सात किताब हम लेंगे उस आधार पर तो राज्य के तो चौदह चौदह अंग है ने, आप बोलते हो ने, राशि चरण प्रकाश पिंडुरिया, खटरुति घुटन कलश जंगन की, सनंत कमर कर किरंतन सोहे, नाभि खुलासा उदर खिलवत की, हृदय परिक्रमा कंठ सागर छवि, मुख श्रृंगार नासिका सिंधी, श्रवण मार्फत नयन सो कयामत नामा, चौदह अंग मिले एक धनी के। ये चौदह अंग किसका है? धाम धनी का। तो मान लो सात अंग थोड़ी धाम धनी के बनेंगे, वो सात अंग कहाँ जाएंगे? तो ऐसा नहीं है सुंदर साथ जी, वो सात परिक्रमा है वो तो निज धाम की है, तो यहाँ तो स्वरूप की बात की है, वो तो परिक्रमा की बात आ गई। और लो कि दो पांच, दो रास के और पांच अरसे अजीम के, उस बात पर समझेंगे तो उसमें रास की बात आ गई, और यहाँ तो जागणी ब्रह्मांड में पन्ना की सात स्वरूपों की बात की गई है, तो उसमें सात स्वरूप क्या, तो आप देख लेना सागर ग्रंथ में चौथे सागर में, सागर ग्रंथ उतरा, उसमें चौथे सागर में राज्य के जो तीन श्रृंगार है, सुबह से श्रृंगार होते ना, तो जो तीन श्रृंगार का वर्णन हुआ और चार श्रृंगार क्या, तो जो श्रृंगार ग्रंथ है, जो महाश्रृंगार किया गया है, उसमें आत्म परामर्श से जागे से प्रकरण से लेकर दस प्रकरण तक, और बीच में नहीं, आत्म परामर्श से जागे से प्रकरण से लेकर छह प्रकरण तक, चौथा पांचवा और छठा, फिर सातवां आठवां और नौवां नहीं, फिर दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और अठारह तक ये ये श्रृंगार जो है सुंदर साथ जी, वो पहला श्रृंगार है। तीन तो हो गया, तो चौथे नंबर का श्रृंगार यह हुआ ना, तीन राज्य का सागर श्रृंगार के चौथे सागर में हो गया, और चौथा श्रृंगार श्रृंगार ग्रंथ के चौथे नंबर के प्रकरण से लेकर बीच में सातवां आठवां नौवां नहीं और उन्नीस तक, और फिर बीस का दो प्रकरण आया, वो तीसरे नंबर का, और इक्कीस वाला सुंदर साथ जी चौथे नंबर का, और, और वो पांचवें नंबर का, और तीन तो वहां आ गया, तो चार ये हो गया, चार ये हो गया। कैसे हुआ मैं फिर दोहराती हूँ, तीन हो और चार वहां क्या, एक से उन्नीस तक, चौथे से उन्नीस तक का चौथा, और उन्नीस से बीसवा वाला पांचवा, और इक्कीसवां वाला छठा, और बाईसवां वाला सातवां। तो ये सात जो श्रृंगार है वो राज्य के है। ऐसे करके पूरी जो हमारी वाणी उतरी सुंदर साथ जी, आज वाणी उतरने के बाद विक्रम संवत सत्तर सौ सोलह में पंद्रह में वाणी उतरी ने, तो सोलह में हम कहाँ जाएंगे? जूनागढ़। तो आज जूनागढ़ का किस्सा लेकर दीव में पहुंचना था, अपन अभी बस हमारी राह दिखेगी। बोलिए श्री हमारी राह सुंदर साजी धाम धनी दिख, क्या करे, साढ़ा पांच बज गए, लेकिन वाणी की महत्ता मैं पांच मिनट में रख दूं कि जो ये वाणी उतरी, रास प्रकाश खटरुति कलश सनंद किरंतन खुलासा खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार सिंधी मार्फत सागर और क्यामतनामा, ये चौदह ग्रंथ जो अखंड तारतम-वाणी, इस वाणी से क्या क्या होता है सुंदर साथ जी, ये वाणी हमारे घर में आएगी तो अब आठवें नंबर का जो अष्टपहर है, अष्टपहोर, आठवें नंबर का जो पहोर है वो आप विस्तार से पढ़ लेना। मैं अभी पांच सात मिनट में कोशिश कर रही हूँ कि वाणी से क्या होता है। यह वाणी के लिए आज सतयुग से, सृष्टि प्रारंभ से आज कई कई लोगों ने इस वाणी के लिए तपस्या की, साधना कठोर की, सुंदर सा जी दिशा निर्देशन भी नहीं कर पाए। अपनी जुबान से या अंतस्करण इंद्रियों के माध्यम से या बुद्धि के बल पर या जीव के बल पर या कोई आत्म आगे बढ़ी तो निराकार तक पहुंच पाई, उससे परे बेहद में कोई नहीं जा पाए। बेहद में Prannath जी ने बताया कि पांच वासनाएं पहुंची, लेकिन उसके आगे और कोई नहीं जा पाए। परम धाम से तो एक सिर्फ ब्रह्मात्मा ये आई है, वो आई इसलिए ये वाणी आई है और किसी के लिए नहीं आई है। हम ब्रह्मात्माएं उस वाणी के आधार पर हम अपना अपना घर का, निज स्वरूप का और धनी की पहचान कर लेंगे। और ये वाणी क्यों आई? तो कि संसार, पूरे संसार के जीवों के मुक्ति देने के लिए ये वाणी बताया ने कि सुख शीतल करूं संसार, चोर टाड़ी करूं ओलाओ, सुख शीतल करूं संसार, अनेक विधे देव सुख मारा साथ ने रास्तना वार। तो ये सुनियो, सुन, सुनियो दुनिया आखिरी जो भाग बढ़े तुम। तो ये वाणी से क्या क्या बला, क्या क्या हमारे से दूर दज्जाल दूर हो जाते हैं। तो धामधनी ने आठवें नंबर के पहोर में बताया कि वाणी जब हमारे घर में आएगी तो हमारे घर में सुंदर सा जी सुख सुखी सुखी होगा, आनंद आनंद आनंदी होगा, हमारे अंदर इतना प्रेम भर जाएगा। और भी बताया कि त्रिगुण को भी सुनने के लिए वाणी मिली नहीं है। ये ब्रह्म, ये शिव जी जब पार्वती जी को कहने के लिए अमरनाथ की गुफा में ले गए, लेकिन वहां सुंदर शाह जी परम धाम के बारे में वर्णन नहीं कर पाए। शिव जी ने महेश स्वतंत्र पुराण संहिता में सुंदर शाह जी बताया कि केवल ब्रह्म को अक्षर माना और सबली, सॉरी, अक्ष, अक्ष, सबलिक को अक्षर माना और केवल ब्रह्म को अक्षरातीत मान लिया। अगर सत्स्वरूप क्या है और दिव्य परम धाम और अक्षरधाम क्या है उसके बारे में शिव जी को पता नहीं लगा। उसने थोड़े अंशों में इस रबद का वर्णन किया, लेकिन केवल ब्रह्म की आनंद योग माया ब्रह्मांड में सुंदर शाह जी उसकी सुगंधी से थोड़ा किया, लेकिन वो परम धाम के बारे में शिव जी भी नहीं जान पाए। पार्वती जी ने जानने की तो इच्छा की, हद की बात तो जानी, बेहद की बात पार्वती को नींद आ गई। और ऐसे ऐसे विष्णु भगवान भी इसलिए तो त्रिगुण की बात बोली कि त्रिगुण को भी सुनने की ताकत ना हो। ऐसे विष्णु भगवान हजारों वर्ष से तप करे थे, देवी लक्ष्मी को कह नहीं पाए कि मैं किसका ध्यान कर रहा हूं। वो ध्यान भी अखंड योग माया का था, अक्षरातीत का नहीं था। ऐसे ब्रह्मा जी पुष्कर द्वीप में आज हजारों सालों से सुंदर साथ जी हिमालय में पुष्कर द्वीप में ध्यान कर रहे हैं, मछली बने योग माया ब्रह्मांड में जो लीला अखंड हुई और रास और ब्रज की लीला यहाँ हुई, सुंदर साथ जी ब्रज की यहाँ हुई और रास की केवल ब्रह्म में हुई ने, तो वो लीला को जानने के लिए सुंदर साथ जी ब्रह्मा जी भी क्या बने, मछली बने ने और कौवा भी बने, लेकिन वो लीला नहीं जान पाए। तो त्रिगुण को सुनने की ताकत नहीं। और आगे ले लो, अक्षर राज्य के एक सत्ता के स्वरूप, स्वरूप एक लीला दो, उसको सुध क्या नहीं थी। अक्षरातीत के माहौल में प्रेमी शक बरतत सो सुध अक्षर को नहीं जो किनविद केल। नूर जमाल के दीदार को इतावे नूर जलाल, नूर जमाल के अरश में इत रूहे रहे कमाल। कैसे कमाल की रूहे, हम सब रूहे, कौन है हम सब रूहे कैसे रह रही थी ये पता अक्षर को नहीं था। तो अक्षर ने भी सुंदर साथ जी किस माध्यम से जाना, फिर मूल स्वरूप बता ने, बताया ना रास में भी, फिर मूल स्वरूप में देखियातीत ये दो खेले मगन होए खेलत, तब जोश लिया खींचकर, तब चित जोग भई अक्षर। अक्षर को क्यों आवेश खींच लिया था? उसको अखंड करने के लिए कि हम क्या लीला परम धाम में कर रहे सुंदर साथ जी। तो अक्षर को भी सुधि नहीं थी। ऐसे स्वप्न के जीव जो है उसको भी हद से परे बेहद की सुधि नहीं थी। वो आज यहाँ बैठे बैठे, आज देखो ये बात भूल जाओ, हम जो वही घटाते रहेंगे तो कभी हमारे पर घटाएंगे। जो सुध सपने के जीव को नहीं थी, आज वो कार्यक्रम के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से संसार के अनंत जीव आज सुन रहे। बहुत लोग आज सुंदर साथ जी ये बात को सुन रहे, तो उसको भी पता लगेगा कि अक्षरातीत की बात कौन सी है और कहाँ की है। अभी तक तो हमने सुनी भी नहीं थी। मानोगे नहीं आप, कितने लोगों का फोन आ रहा है, बहुत दूर दूर से फोन आ रहा है कि ये बात कहाँ की कर रहे हो, कैसी बात है, हमने तो अभी तक इस संसार में सुनी भी नहीं थी। हमारे सुंदर साथ का भी बहुत फोन आ रहा है बाहर बाहर से, परसों भी बेंगलोर से फोन था और एक दिन और दिल्ली से था। ऐसे बहुत आ रहे, मैं बहुत ज्यादा तो नहीं कह पाऊंगी। वो सुंदर साथ बोल रहे कि दीदी अब तक हमने परंपरा में जो सुनते आ रहे मंदिरों में, लेकिन इतने स्पष्टीकरण और प्रैक्टिकल हमारे पर भी तक हो रही है, हमारी घटनाक्रम है, ये तो हमने इस बार पहली बार जाना है। तो आपको खूब खूब प्रणाम, दंडवत प्रणाम। ऐसे फोन भी आ रहे तो मीडियो से, ये सबका मैं आभारी हूँ। हम सब उसके आभारी है। सुंदर शाह जी उसके चरणों में हम भी प्रणाम करें, भले ही पैसे के लिए ये काम बेचारे उस पर हमने एक पैकेज दिए, लेकिन वो काम भी आज धामधनी की सेवा में लगे हैं ने। तो धामधनी के दिल में मीडियो वाले भी अखंड, क्योंकि अक्सर के कैमरे, ये तो छोटे कैमरे लगे हैं, सिर्फ इतना ही शूट कर रहे हैं। अक्षर के कैमरे कहां से लगे हैं? अक्षर धाम से रिकॉर्ड हो रहा है ना, शूट हो रहा है, शूटिंग हो रहा है, तो पूरी ब्रह्मांड के जीवों का वो शूटिंग कर रहा है। तो इतने छोटे कैमरे और इतने अनंत जीवों का हो रहा है, तो क्या इसका नहीं हो जाएगा? उसका तो धाम धनी आप सबका तो दिल में अखंड कर लेंगे, आप सबकी सेवा तो राज्य के दिल में अखंड हो जाएगी। मैं बार बार सुंदर साथ को बोलती हूँ कि सुंदर साथ जी, जो सुंदर साथ 400 साल पहले चले, उस सुंदर साथ की बीतक तो तैतालीस सौ सतहत्तर चौपाई में लिखी, समझ में आ रहा है? तैतालीस सौ सतहत्तर चौपाई में लिखी, राउंड फिगर चौवालीस सौ ले लो, चौवालीस सौ। लेकिन जागणी ब्रह्मांड की जो अभी वितक अभी वर्तमान में हो रही है, वो वितक धामधनी ने वाणी में बताया कि तुम्हारी वितक जो अंतिम की अभी वर्तमान की चल रही है जागनी ब्रह्मांड की, ये वितक धामधनी अनादिकाल तक परमधाम की लीला चलती रहेगी, तब तक याद करते रहेंगे अक्षर। और अक्षर के दिल में 50 साल तक, कितने साल? 50 साल तक धामधनी ने वाणी में बताया, ये जागणी ब्रह्मांड की वितक की खुमारी 50 साल तक अक्षर के दिल में रहेगी खुमारी। पर अक्षर की एक पल नहीं हुई है, पल नहीं हुई है, और इतने ब्रह्मांड देख लिए, इतने हजारों वर्ष देख लिए, तो अक्षर की, अक्षर के 50 साल कैसे बीतेंगे? समझ गए? तहां तक उसके दिल में एक खुमारी रहेगी जागणे ब्रह्मांड की। तो कोई छोटी बात नहीं है सुंदर साथ जी। तो अक्षर को भी ये पता लगेगा। ऐसे हमारी जो वाणी आई है, इस वाणी का अवतरण प्रगटन आज हो गया। ऐसे तो 400 साल पहले हो गया था, लेकिन आज हमारे सभा में, हमारे पंडाल में आज हुआ। तो ये वाणी का प्रचार प्रसार कीजिए, उसकी सुगंधि को, उस ज्ञान को आज संसार में आप फैलाइए सुंदर साथ जी। और जो हम कॉल कर कर आए वो कर्तव्य हम निभा के वापस जाइए। इतना कहकर हम ये चौपाई को दोहराइए। बोलिए श्री Prannath. महामती कहे ये मोमिनो, ए हादी मेहंदी इमाम, ताकि भी तक और कहो, जो नूरदीन इस्लाम, जो नूरदीन इस्लाम। बोलिए श्री Prannath, श्री Satguru धाम के स्वामी श्री लालदासी तीनों पुरी समस्त सुंदर प्रणाम।